हाँ जी बच्चे लोग, वेलकम टू Doubtnut. कैसे हैं आप सब? हाँ मुझे पता है आप सब बहुत अच्छे हैं, बहुत मजे में हैं, बहुत खुश हैं, लेकिन आप कभी ये नहीं बताते कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। जल्दी से फटाफट कमेंट्स में बता दीजिए कि आपकी पढ़ाई कैसी चल रही है। हम्म, जल्दी से बता दीजिए। चलिए ठीक है, फिर अपनी क्लास यहाँ पर हम शुरू करते हैं। ओके, लेकिन उससे पहले क्या करना है आपको? आपको इस वीडियो को फटाफट से अपने दोस्तों के साथ क्या करना है, शेयर करना है, इसको लाइक करना है, और जो बच्चे नए जुड़े हैं उनको क्या करना है, इस चैनल को सब्सक्राइब करना है। पास में एक बेल का आइकन होता है, उसको क्या करना है, प्रेस करना है, तभी तो आपको नोटिफिकेशंस मिलेंगे, राइट? तो बच्चा लोग, मैं हूं विजेता, आपकी Biology टीचर, और हम यहाँ पर बात कर रहे थे अपने Biology के चैप्टर्स के बारे में। तो कौन सा था हमारा चैप्टर जो चल रहा था, जल्दी से बता दीजिए कमेंट में। हाँ बता दीजिए कौन सा चैप्टर था। यस, हमारा चैप्टर था प्राणि जगत, यानी कि animal kingdom के बारे में हम बात कर रहे थे। चलो अपने इस लेक्चर को आगे बढ़ाते हैं और देखते हैं कि आज हम क्या बात करेंगे। हम्म, आज हम पढ़ेंगे संघ एस्केलहेल्मिन्थिस यानी कि गोल कृमि, और दूसरा संघ है संघ एनेलिडा। ये दो हैं जिनके बारे में आज हम बात करेंगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ने से पहले हमें क्या करना है, अपनी सीट की बेल्ट को फटाफट से कस के बांध लीजिए, क्योंकि आपको ना इधर देखना है ना उधर देखना है, सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन पे देखना है, ठीक है। आपको क्या करना है, सिर्फ और सिर्फ पढ़ाई करनी है, ठीक है। चलो फटाफट से रिकैप देख लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या बात करी थी। तो हमने लास्ट क्लास में क्या बात करी थी भाई, फाइलम टीनोफोरा के बारे में हमने बात करी थी सबसे पहले, ठीक है। तो टीनोफोरा में हमने क्या देखा कि इनका जो आवास होता है वो समुद्री जल होता है, ठीक है ना। फिर ये अखरोट के शेप के होते हैं, इसी वजह से इनको सी अखरोट कहा जाता है या सी वॉलनट। हम्म, दूसरा कॉम जेली भी कहते हैं इसको, क्योंकि इस तरीके की एक संरचना यहाँ पर मौजूद होती है, ठीक है। इस तरीके की संरचना मौजूद होती है जिसकी वजह से ये कॉम जेली इसे कॉम से रिजेंबल करता है, इसलिए, ठीक है, ओके। अब अगर शरीर की संरचना की बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर जो संगठन होता है वो उत्कीय स्तर का होता है, यानी कि उत्कों से हो, उत्कीय स्तर का होता है, टिश्यू लेवल का होता है, क्योंकि यहाँ पे कोशिकाएं एक दूसरे से जुड़ी हुई होती हैं, है ना, ठीक है। अगर हम सममिति देखें तो किसी भी अक्ष पे, अक्ष से काटने पर क्या होता है, बराबर भागों में दिखेगा ये, ठीक है। कैसे दिखेगा, बराबर भागों में, इसीलिए क्या है ये, अरीय सममिति, ठीक। चलिए आगे बात करते हैं। जीव क्या होते हैं, यहाँ पर इन जीवों में क्या होता है, जो भ्रूण विकसित होता है वो दो भ्रूणीय स्तर पर होता है। इसका मतलब दो लेयर है वहां पर, कौन सी लेयर है, एक्टोडर्म और एंडोडर्म, जिसकी वजह से इसका नाम क्या है, द्विकोरिक।
ठीक है ना? ठीक है जी। फिर हमने क्या देखा था, इसके कुछ विशेष गुण के बारे में बात करी थी कि इसमें कोई विशेष गुण है। तो यहाँ पर जीव संदीप्ति यानी कि प्रकाश उत्सर्जित करते हैं ये, ठीक है, ओके। जैसे मैंने बताया था कि क्या होता है भाई, इस तरीके से अगर कोई क्या है, कोई पारदर्शी जीव है, उसमें अगर लाइट क्या होती है, पास होती है, तो वो कलरफुल लाइट्स बिखेरते हैं, जैसे कि प्रिज्म, है ना। चलो, यहाँ पर पारदर्शी संरचना होती है, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो लाइट होती है वो कलर्स में डिस्पर्स हो जाती है, हाँ। और अंतः और अंतरा कोशिकीय जीव होते हैं, ये ये भी हमने बात करी थी। ये क्या होते हैं, द्विलिंगी जीव होते हैं, यानी कि इसमें नर और मादा दोनों होते हैं, ठीक है, एक ही शरीर में होते हैं, ये भी बोला था हमने। फिर जो युग्मक होते हैं वो जल में छोड़ दे दिए जाते हैं, जहां पर जल के अंदर उनका संलयन हो जाता है, ठीक है ना। फिर निषेचन की जो क्रिया है वो बाह्य निषेचन है, क्योंकि हम बात कर रहे हैं कि भाई जल में क्या हो रहा है, संलयन हो रहा है उनके युग्मकों का, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर दूसरा फाइलम था, दूसरा संघ था, कौन सा, प्लेटीहेलमिन्थिस, जिनको हम चपटे कृमि कहते हैं, चपटे कृमि, ठीक है। तो यहाँ पर इनके बारे में हमने क्या बात करी थी भाई कि पृष्ठ भाग जो होता है इनका चपटा होता है, इसीलिए इनको चपटे कृमि कहते हैं। चलो अगर इनके आवास की बात करते हैं तो आवास क्या है, जलीय भी है और स्थलीय भी है, ठीक है। और स्थलीय कैसा है, परजीवी के रूप में है, ठीक है। कभी कभी ये परजीवी के रूप में भी पाया जाता है कि किसी मनुष्य या फिर किसी पौधे के ऊपर ही मिल जाता है, ठीक है। वहां पर क्या होता है, उसके ऊपर रहता है, मजे से उसके हिस्से खाना पानी खाता है, कभी कभी उसको इतना परेशान कर देता है कि उसकी मृत्यु हो जाती है, तो कभी कभी ये खतरनाक भी हो जाते हैं, ठीक है ना, ठीक है। अगर हम शरीर के अंग की बात करें तो अंग स्तर का यहाँ पर संगठन मौजूद होता है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर अंग मौजूद है। फिर सममिति की बात करें तो द्विपार्श्व सममिति है, ठीक है। एग्जाम्पल हम प्लेनारिया को ले सकते हैं, ठीक है, ठीक है। उसके बाद अगर बात करते हैं भ्रूणीय स्तर की, तो यहाँ पर तीन लेयर मौजूद है और इसी वजह से क्या होता है, ये त्रिकोरकी होता है, यानी कि एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म तीनों मौजूद है यहाँ पे लेयर्स। चूषक मौजूद होते हैं जो भोजन को अवशोषित करता है, ठीक है। इससे पहले हम ये पढ़ना भूल गए थे, मुझे याद आ गया कि यहाँ पे लार्वा अवस्था होती है और अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, <laughs> ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ओके ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, है ना। और आप क्या बात करेंगे आज हम नए टॉपिक के बारे में, नए संघ के बारे में, नए फाइलम के बारे में। कौन सा है आज का फाइलम हमारा? एस्किल हेलमिन्थिस, या फिर जिनको हम क्या बोलते हैं, गोल कृमि बोलते हैं, ठीक है। तो चलो देख लेते हैं, देखने से ही कैसा लग रहा है ना ये, अजीब सा, इसको सांप मत समझ लेना, ठीक है। चलो तो जब हम इन जीवों को देखते हैं तो क्या होता है भाई, ये गोल है, देखो दिख रहे हैं, ये गोल है, है ना। तो ये इसी वजह से ये क्या है, गोल कृमि कहलाते हैं, गोल कृमि, ठीक है, गोल कृमि कहा जाता है इनको, ठीक, ओके। जब इनके आवास के बारे में हम बात करते हैं, अगर हम इनके आवास को देखते हैं तो आवास क्या है भाई? इसका आवास क्या है? जलीय भी है, जलीय, स्थलीय भी है, और ये परजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं, ठीक है, परजीवी के रूप में भी पाए जाते हैं। अच्छा, एक और बात कि इनको हमने गोल कृमि कहा, तो कोई तो रीजन होगा कि जिसकी वजह से हमने इन्हें गोल कृमि कहा। हाँ, अगर हम गोल कृमि की बात करते हैं, अगर हम इनका अनुप्रस्थ काट करते हैं, इसका मतलब अगर हम यहाँ से काटते हैं, ठीक है, अगर सपोज ये क्या है, ये एस्केलमिन्थिस है या कोई गोल कृमि है, इसको मैं यहाँ से काटूंगी ना, ऐसे काटूंगी, अनुप्रस्थ काट करूंगी, ठीक है, तो ये कैसा दिखाई देगा मुझे? गोल दिखाई देगा, है ना, इसलिए ये क्या है, गोल कृमि है। मतलब इसका जो अनुप्रस्थ काट है, अनुप्रस्थ काट, इसके बाद हमें कैसे गोल दिखेंगे, ये गोल दिखते हैं, दिखते हैं, ठीक है। अनुप्रस्थ काट के बाद ये हमको कैसे दिखते हैं? गोल दिखते हैं, ठीक। और आवास क्या हो गया इनका? जलीय, स्थलीय और परजीवी के रूप में। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम इनके वर्गीकरण की बात करते हैं तो वर्गीकरण के हिसाब से, तो वर्गीकरण के हिसाब से क्या है यहाँ पर? अंगतंत्र, अंगतंत्र स्तर का संगठन मौजूद होता है, क्योंकि यहाँ पर अंग मौजूद है, ठीक है, यहाँ पर क्या है? अंग मौजूद है, ठीक है, पाचन तंत्र हो गया, उत्सर्जन तंत्र हो गया, ये यहाँ पे मौजूद है, ठीक है, इसी वजह से। चलो अगर हम सममिति की बात करते हैं तो यहाँ पर कौन सी सममिति पाई जाती है? सममिति द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है यहाँ पर, ठीक है। चलो अब इसकी भ्रूणीय अवस्था के बारे में अगर हम बात करते हैं, ठीक है, इसकी भ्रूणीय अवस्था के बारे में अगर हम बात करते हैं कैसी पाई जाएगी बताओ? भ्रूणीय अवस्था, जल्दी से बताओ कैसी भ्रूणीय अवस्था पाई जाएगी इसकी, बताओ जल्दी से। हाँ बताओ बताओ जल्दी से कैसी पाई जाएगी। चैटिंग नहीं करनी है ज्यादा, पढ़ाई पे ध्यान देना है क्योंकि आप यहाँ पढ़ने आए हो ना। हम्म फिर जल्दी बताओ कैसी यहाँ पे भ्रूणीय अवस्था पाई जाती है। तो यहाँ पर क्या होता है, भ्रूणीय परिवर्धन में, भ्रूणीय परिवर्धन के दौरान क्या होता है, यहाँ पर तीन भ्रूणीय स्तर का निर्माण होता है। ठीक है, तीन भ्रूणीय स्तर का निर्माण हो रहा है यहाँ पे। ठीक है, इसका मतलब तीन जर्म लेयर्स हैं यहाँ पर, जर्म लेयर्स। ठीक है, और तीन जर्म लेयर है, इसका मतलब ही क्या हुआ, त्रिकोरिक हुआ, त्रिकोरिक, त्रिकोरिक जीव हुआ ये। कौन कौन सी हुई यहाँ पे, एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, तीनों मौजूद है यहाँ पे, इसलिए क्या हो गया, त्रिकोरिक हो गया ये। ठीक है ना, चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर अगर हम पाचन तंत्र की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर इनके पाचन तंत्र की बात कर रहे हैं। पाचन तंत्र के बारे में अगर हम बात करते हैं तो भाई यहाँ पर क्या होता है, पाचन तंत्र। तो यहाँ पर दो छिद्र होते हैं, ठीक है, दो छिद्र पाए जाते हैं, एक किसके लिए, अंतःग्रहण के लिए, और दूसरा किसके लिए, उत्सर्जन के लिए। ठीक है, एक किसके लिए है, अंतःग्रहण के लिए, और दूसरा किस लिए है, उत्सर्जन के लिए है। ठीक है, तो यहाँ पे दो छिद्र पाए जा रहे हैं। इसका मतलब भाई हमने क्या बात करी थी, जहां पर दो छिद्र पाए जाते हैं तो उनका पाचन तंत्र कैसा होता है, पूर्ण होता है। तो यहाँ पर पाचन तंत्र कैसा है, पूर्ण है। ठीक है, तो यहाँ पाचन तंत्र कैसा है, पूर्ण है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। ठीक, आगे बात करते हैं हम किसके बारे में, कूटगुह्य प्राणी है ये। क्या है, कूटगुह्य प्राणी है ये, कूट गुह्य।
कूट गुहीय प्राणी, ठीक है। इसका मतलब यहाँ पर जो गुहा का निर्माण हुआ है, गुहा का निर्माण हुआ है, वो क्या हुआ है? या तो एक्टोडर्म के टूटने से, या मीजोडर्म के टूटने से, या एंडोडर्म के टूटने से। इसलिए क्या है ये? कूट गुहीय प्राणी है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। या तो एक्टोडर्म, मीजोडर्म या एंडोडर्म के टूटने से, ठीक है ना। हाँ चलो अब इसके उत्सर्जन तंत्र की बात करते हैं हम कि यहाँ पर क्या होता है, उत्सर्जन तंत्र भी मौजूद होता है, ठीक है। उत्सर्जन तंत्र की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जो उत्सर्जन तंत्र मौजूद है उसका नाम क्या है? प्रोटोनेफ्रेडिया, ठीक है, प्रोटोनेफ्रेडिया, ठीक है, जिसको हम क्या बोलते हैं? रेनेट, जो किसके द्वारा होता है? रेनेट कोशिका के द्वारा होता है, रेनेट कोशिका के द्वारा होता है, ठीक है। चलो अब यहाँ पर हम इनकी पेशियों की बात करते हैं तो कौन सी पेशी मौजूद होती है भाई यहाँ पर? हाँ, यहाँ पर पेशियां क्या होती है? पे, पेशियां ग्रसनी, ठीक है, पेशियां ग्रसनी यहाँ पर होता है, ठीक होती है। उसके बाद ये क्या होता है, अगर हम इन जीवों की बात करते हैं तो ये जीव कैसे होते हैं? हम्म, ये जीव होते हैं एक लिंगी जीव, एक लिंगी जीव या प्राणी होते हैं। इसका मतलब यहाँ पर नर और मादा जो है वो अलग-अलग शरीर में मौजूद होते हैं। जो नर और मादा है अलग-अलग शरीर में है, ठीक है ना, करेक्ट, बिल्कुल। चलो ठीक है, लेकिन यहाँ पर यह भी याद रखनी, जो मादा होती है ये शरीर में बड़ी होती है और नर क्या होता है, छोटा होता है, ठीक है। जो मादा है शरीर में बड़ी है और नर क्या है, शरीर में छोटा है। ये क्या है, ये मादा है, ये क्या है, नर है, ठीक है ना। चलो अब अगर हम इनके जनन की बात करते हैं, ठीक है, कि इनमें जनन किस प्रकार का होता है।
अगर हम जनन की बात करते हैं तो इनमें लैंगिक जनन होता है, लैंगिक जनन होता है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पे अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, जिसका मतलब यहाँ पर जो लार्वल स्टेज है, ठीक है, वो मिलेगी आपको देखने के लिए, ठीक है। यहाँ पर क्या है, अप्रत्यक्ष परिवर्धन, मतलब यहाँ आपको क्या मिल रहा है, लार्वा अवस्था देखने को मिल रही है, ठीक है। चलो अगर हम इसके एग्जाम्पल क्या बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इसके एग्जाम्पल को देखते हैं तो इसमें कौन से एग्जाम्पल आते हैं भाई? हाँ, इसके एग्जाम्पल है, पहला तो अपना हो गया एस्कैरिस, दूसरा क्या हो गया वुचरेरिया, ठीक है, वुचरेरिया। अगर आपको मालूम हो तो एस्कैरिस और वुचरेरिया दोनों क्या करते हैं, बहुत ही भयंकर भयंकर बीमारियां करते हैं, है ना। एस्कैरिस हमारे पेट में पहुंच जाता है और बीमारी फैलाता है, हम्म, और जो वुचरेरिया होता है क्या करता है, अगर आपने देखा हो कभी किसी आदमी का या औरत का या किसी का भी पैर क्या होता है, बहुत भारी हो जाता है, बहुत मोटा हो जाता है। देखा है कभी ऐसे, नोटिस किया है कभी आप लोगों ने? हम्म, बताओ जल्दी जल्दी, नोटिस किया है आप में से किसी ने? बता तो दो यार कमेंट में। हाँ, तो वहां पे क्या होता है, जब ये वचुरेरिया जो होता है यह करता है, वहां पे जब संक्रमित करता है किसी भी पर्सन को, तो उसका पैर क्या हाथी पांव बन जाता है, हाथी जैसा पांव, हाथी पांव बीमारी सुनी है आपने, है ना, क्या बोलते हैं उसको, एलिफेंटिएसिस, ठीक है, हाथी पांव जो बीमारी होती है वो इस वचुरेरिया की वजह से होती है। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, जिसके बारे में आगे चल के पढ़ेंगे, ठीक है। चलो थोड़ा देख लेते हैं कि भाई अब ये जो है लाइंस हमसे क्या कहना चाहती हैं, हाँ आपके बुक की लाइंस। तो ये कह रही है एस्कल हेमेंथिस या गोल कृमि अनुप्रस्थ काट में गोलाकार होते हैं। ये मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि इस तरीके से है, इसको काटेंगे तो ये कैसा दिखाई देगा, गोल दिखाई देगा। हम्म, इसीलिए इन्हें गोल कृमि कहते हैं, ठीक है ना। ये मुक्त जीवी होते हैं, जलीय होते हैं अथवा स्थलीय तथा पौधों एवं प्राणियों में भी, प्राणियों में परजीवी भी होते हैं। ये भी मैंने बताया था कि भाई ये मुक्त जीव फ्रीली, फ्री लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं ये एक्चुअली में, कि भाई कहाँ मिलेंगे आपको, वाटर में भी मिल रहे हैं, हैं और अपना सरफेस पे भी मिल रहे हैं सॉइल की, ठीक है, पौधे और प्राणियों में भी मिल रहे हैं, परजीवी के यानी पैरासाइट के रूप में मिल रहे हैं, ठीक है।
ये द्विपार्श्व सममिति इनमें मौजूद होती है, त्रिकोरिक होते हैं, कुछ प्रगुही प्राणी होते हैं, ठीक है। इनका शरीर संगठन अंग तंत्र स्तर का होता है, यानी कि यहाँ पे अंग मौजूद होते हैं, क्योंकि हमने जनन की भी बात करी थी, हमने पाचन की भी बात करी है और हमने उत्सर्जन की भी बात करी है, तो इसका मतलब ये तो तंत्र यहाँ मौजूद है, तभी तो तंत्र मौजूद है। इसका मतलब क्या है कि भाई यहाँ पर अंग तंत्र स्तर का संगठन मौजूद है, ठीक है ना। ऑर्गन लेवल ऑर्गेनाइजेशन यहाँ प्रेजेंट है, ठीक है। अंग तंत्र मतलब ऑर्गन, यहाँ पे organ system, organ system level organisation, ठीक है, यहाँ पर मौजूद होता है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आहार नाल पूर्ण होती है, ठीक है, यानी कि इनमें कौन सा पाचन तंत्र कैसा है, इनका पूर्ण वाला है, क्योंकि इनके पास दो छिद्र हैं भाई, एक से खाना खा रहे हैं और एक से उत्सर्जित कर रहे हैं, तो दो हो गए, दो हो गए तो इसका मतलब इनके अंदर कोई नली मौजूद होगी जो उनके मुंह से लेके जो इनका क्या बोलते हैं उत्सर्जन तक का जो है पूरा कार्यक्रम ये करती होगी, ठीक है, जिन्हें जिसमें सुपरिवर्धित पेशीय ग्रसनी मौजूद होती है, ठीक है। हमने यहाँ पे बात करी थी ना कि यहाँ पर क्या होती है, पेशीय ग्रसनी मौजूद होती है, है ना, ठीक है। इनमें उत्सर्जन नाल प्रोटोनो, प्रोटोनोफ्रिडिया होती है, ठीक है। इसके अंदर जो कोशिका होती है उसे रेनेट कोशिका कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, रेनेट कोशिका कहते हैं। उत्सर्जन छिद्र के द्वारा अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकाल देते हैं, ठीक है। उत्सर्जन का काम किससे होता है भाई, दूसरे छिद्र से होता है, एक से वो खाना खा रहे हैं, एक से निकाल रहे हैं, है ना। संघ के प्राणी एक लिंगी होते हैं, ठीक है, और जो मादा होती है वो नर से बड़ी होती है। एक लिंगी मतलब नर और मादा अलग अलग है, ठीक है, क्या है, अलग अलग है, ठीक है ना। हम्म, चलो, इनमें निषेचन आंतरिक होता है, ठीक है, इनमें क्या है, निषेचन आंतरिक है। एग्जाम्पल देख सकते हैं हम, एस्कैरिस, वुचेरेरिया और एनसाइक्लोस्टोमा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमारे पास एक और संघ आता है इसके बाद, जिसका नाम है एनेलिडा, यानी कि फाइलम एनेलिडा के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। मुझे उम्मीद है कि यही संघ एस्कल हेलमिन्थेस या जिनको हम गोल कृमि कहते हैं, इसको समझने में आपको दिक्कत नहीं हुई होगी, हाँ, क्योंकि पूरे ही बहुत आसान से शब्दों में यहाँ पर बताया गया है इसके बारे में। आप बोलो तो मैं दोबारा बता सकती हूँ एक बार फटाफट से। देखिए क्या एक बार फिर से, चलो देख लेते हैं। चलो, इन्हें क्या बोलते हैं हम, गोल कृमि बोलते हैं, क्योंकि इनका अनुप्रस्थ काट करने पर ये गोल दिखते हैं हमें, हाँ।
आवास जलीय है, स्थलीय है और परजीवी के रूप में भी होता है इनमें। अंगतंत्र स्तर का संगठन है क्योंकि यहाँ अंगतंत्र मौजूद है, है ना। समिति द्विपार्श्व समिति पाई जाती है इनमें। भ्रूणीय अवस्था यहाँ पे तीन जर्म लेयर में होती है, मतलब एक्टो, मीजो और एंडोडर्म तीनों मौजूद हैं, इसलिए क्या होता है, ये त्रिकोरिक होते हैं। हम्म पाचन तंत्र क्या है, दो छिद्र होता है, अंतःग्रहण और उत्सर्जन, जिसका मतलब यहाँ पाचन तंत्र कैसा है, पूर्ण है। कूटगुह्य प्राणी होते हैं, जिसका मतलब है कि जो गुहा का निर्माण हो रहा है एक्टोडर्म, मीजोडर्म या एंडोडर्म के टूटने से हो रहा है। हम्म ठीक है। फिर उत्सर्जन तंत्र प्रोटोनेफ्रेडिया कहलाता है, जो किसके द्वारा होता है, रेनेट कोशिका के द्वारा होता है। ठीक, और यहाँ पर इसके जो है पाचन तंत्र में क्या होता है, पेशिया ग्रसनी मौजूद होती है। ठीक है, एक लिंगी जीव होते हैं, यानी कि नर और मादा अलग अलग है। अब जो मादा होती है वो नर से शरीर में बड़ी होती है। जनन कैसा है, लैंगिक जनन है। ठीक है, और कैसा है ये जनन, आंतरिक है, यानी कि इंटरनल फर्टिलाइजेशन होता है यहाँ पर। फिर अप्रत्यक्ष परिवर्धन होता है, मतलब कि लार्वा अवस्था यहाँ पर पाई जाती है। ठीक, अब यहाँ पर एग्जाम्पल्स देखते हैं तो एस्कैरिस और विचरेरिया यहाँ पे दो एग्जाम्पल्स हैं इसके मेन। चलो अब हम फाइलम एनेलिडा के बारे में बात करते हैं। तो अगर हम फाइनल फाइलम एनेलिडा के बारे में अगर बात करते हैं तो कैसे जीव होते हैं ये जल्दी से बता दो कमेंट में फटाफट। सारा तो मैं ही बोलती रहती हूँ, कभी खुद भी तो कोई जवाब आगे चल के दिया करो। हम्म क्यों, फटाफट से जवाब दे दो। और बीच बीच में याद दिलाती हूँ, वीडियो को लाइक करना मत भूला करो। हाँ चलो बढ़ते हैं आगे और देखते हैं कि भाई सबसे पहले इसके अगर कुछ सामान्य लक्षणों की बात करते हैं तो ये क्या होते हैं, जलीय जीव होते हैं, स्थलीय भी होते हैं और परजीवी भी होते हैं। हम्म क्या है ये, जलीय जीव भी होते हैं, ठीक है, ये लवणीय और अलवणीय, ठीक है, दोनों जल में ये पाए जाते हैं। ठीक, और स्थलीय भी होते हैं, ये परजीवी भी होते हैं। ठीक है, चलिए अब अगर इसके हम किसकी बात करते हैं, संगठन की बात करते हैं कि यहाँ पर कैसा संगठन पाया जाता है, तो भाई यहाँ पर अंग मौजूद होते हैं। ठीक है, यहाँ पर अंग मौजूद होते हैं, इसलिए अंग स्तर का संगठन पाया जाता है।
ठीक है, चलो ठीक है। अब यहाँ पर सममिति की बात करते हैं तो सममिति कैसी है यहाँ पर? हाँ, सममिति कैसी है यहाँ पर? द्विपार्श्व, द्विपार्श्व सममिति पाई जाती है। ठीक है, अगर इनकी गुहा के बारे में हम बात करते हैं तो ये कैसे प्राणी होते हैं? हाँ, कैसे प्राणी होते हैं जल्दी से बताओ। अगर हम इसी गुहा के बारे में बात करते हैं तो ये क्या होते हैं? प्रगुहीय प्राणी होते हैं। ठीक है, इसका मतलब कि जो है, जो गुहा का निर्माण किससे हुआ होता है? मीजोडर्म से, मीजोडर्म से निर्माण। ठीक है, फिर अगर हम देखते हैं तो ये क्या होता है भाई, यहाँ पे तीन जर्म लेयर मौजूद होती है, तीन जर्म लेयर मतलब एक्टोडर्म, मीजोडर्म और एंडोडर्म, ये तीनों यहाँ पे मौजूद हैं। ठीक है, जिसकी वजह से क्या है ये त्रि, मुझे लगा मैं रबड़ से मिटा रही हूँ, त्रिकोरिक, ठीक है, जीव होते हैं ये। ठीक है, चलो अब ये क्या होते हैं, ये जीव सेगमेंटेड होते हैं। ठीक है, ये जीव क्या होते हैं, सेगमेंटेड, इसका मतलब यहाँ पर खंडी भवन पाया जाता है। ठीक है, खंडी भवन जैसा इनका, खंडी भवन इनका शरीर होता है, यानी कि सेगमेंटेड होता है। हम्म, चलो उसके बाद अगर हम बात करें मांसपेशियों के बारे में, इसकी इसकी मांसपेशियों के बारे में अगर हम बात करते हैं, मांसपेशियां, हाँ, तो मांसपेशियों के बारे में बात करें तो दो प्रकार की होती हैं। ठीक है, कौन कौन सी होगी दो प्रकार की? जल्दी से कमेंट में बताओ कौन कौन सी होती है दो प्रकार की, फटाफट से बता दो कमेंट में, जल्दी जल्दी जल्दी। हम्म, तो भाई पहली होती है अनुदैर्ध्य ठीक है, और दूसरी कौन सी हो गई? वृत्ताकार। ये दो तरीके की क्या होती है? मांसपेशियां होती हैं यहाँ पर। तो चलो फटाफट से बता देती हूँ कि भाई दोनों मांसपेशियों में क्या है। तो जो अनुदैर्ध्य होती है ना, तो ये अगर किसी का शरीर है तो इस तरीके की पाई जाती है उसकी स्किन पे, ठीक है, इस तरीके से पाई जाती है। और अगर वृत्ताकार है तो उसमें कैसी पाई जाएगी? इस तरीके से, ठीक है। ऐसी किसमें पाई जाती है? केचुए में पाई जाती है। और ऐसी किसमें पाई जाती है? किसमें पाई जाती है? फटाफट से कमेंट में बताओ। हम्म, चलो आगे बढ़े। जोंक होती है, जोंक भी हो गई, और निडेरिया है ना, रुको, अरे कहाँ गया, ये रहा, ठीक है। ये किसमें पाई जाएगी? या फिर केचुए में, और ये नेरिस में, नेरिस और ये केचुए में। मुझे निडेरिया निडेरिया याद आ रहा था। चलो ठीक है, है ना, आगे बढ़ते हैं। चलो आगे आप किसकी बात करते हैं? इसके तंत्रिका तंत्र की अगर हम बात करते हैं, चलो कौन सा नंबर है ये? सेवन, ये हो गया एट। तंत्रिका तंत्र की अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो भाई अगर हम इसका शरीर बनाते हैं कि मान लो ये इसका क्या है, शरीर है, ठीक है, इसका शरीर है ये, तो यहाँ पर क्या होता है, इस तरीके से एक कोशिकाओं का गुच्छा होता है। क्या होता है ये? कोशिका का गुच्छा, कोशिका गुच्छा, कोशिका गुच्छा, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं हम, वो भी लिख लो आप, जिसको कोशिका गुच्छा तो जिसको बोला हमने तंत्रिका गुच्छ, ठीक है, तंत्रिका गुच्छ बोला हमने इसको। चलो ठीक है, अब ये जो होती है ना, इससे इस तरीके से तंत्रिकाएं निकली होती हैं, ठीक है, इस तरीके से तंत्रिकाएं निकली होती हैं, इसको क्या बोलते हैं हम? ये जो तंत्रिकाएं निकली होती हैं, फटाफट से कमेंट में बता दीजिए इसको क्या बोलते हैं हम, जल्दी से बता दीजिए क्या बोलेंगे इसको हम। इस तरीके से चैटिंग ही करते रह जाओगे तो ऐसे ही रह जाओगे।
एक बात ना हंसी में लेके मत जाना, सच बताती हूँ कि यहाँ जो आप लोग चैटिंग करते रहते हो ना, हाँ, तो आगे चल के ना, आगे चल के चार पांच साल बाद आप लोग पता है क्या होगा कि ठीक है जो लड़कियां नहीं पढ़ेंगी ना उनकी क्या होगी, उनको तो घर वाले शादी कर देंगे कि भाई लड़कियों को तो क्या देखते हैं शादी करने से पहले कि हाँ अगर लड़की खूबसूरत है ना तो उसकी शादी कर दो, ठीक है। लेकिन लड़कों के साथ क्या दिक्कत होती है, भाई लड़का कमाऊ है या नहीं है, यही देखते हैं ना। तो अभी पढ़ाई नहीं करोगे ना, अभी इन सब चीजों में लग जाओगे, ठीक है, इंस्टा आईडी दे दो, ये आईडी दे दो, वो आईडी दे दो, तो चार पांच साल बाद पता चलेगा फिर जब आपसे पूछा जाएगा आप कितना कमाते हो। तो इसीलिए पढ़ाई पे ध्यान दे दो और फटाफट से इसका आंसर दे दो। इसको क्या बोलते हैं, ये जो यहाँ से तंत्रिका निकली हुई होती है इसको बोलते हैं हम तंत्रिका रज्जु, ठीक है, तंत्रिका रज्जु बोलते हैं। अब ये जो तंत्रिका रज्जु होती है ना, इसमें से भी छोटी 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 इस तरीके से निकली हुई होती है कोशिकाएं, ऐसे करके ऐसे करके निकली हुई होती हैं। अब ये जो लाल लाल मैंने बनाई है छोटी छोटी सी कोशिकाएं, इनको क्या बोलते हैं हम, हाँ, इनको बोलते हैं तंत्रिका कोशिकाएं, तंत्रिका कोशिकाएं, ठीक, ओके, इनको बोलेंगे हम तंत्रिका कोशिकाएं। इसका मतलब कि इनका तंत्रिका तंत्र तीन पार्ट से बन, मिलके बना हुआ है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आगे बढ़ते हैं तो अगर हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल देखते हैं, एग्जाम्पल देखते हैं कि भाई यहाँ पे एक्सेप्शन है कि जो जलीय जीव है, ठीक है, नेरिस, ठीक है, क्या है, नेरिस, इसमें एक संरचना पाई जाती है, मैं अलग कलर से लिख देती हूँ, इसमें एक संरचना पाई जाती है। क्या पाई गई यहाँ पर, एक संरचना पाई गई, ठीक है। संरचना कैसी संरचना है वो, पार्श्व पद होते हैं उसमें, पार्श्व पाद होते हैं उसमें, ठीक है। ये जो पार्श्व पाद होते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इनको, पैरापोडिया, ठीक है, पैरापोडिया बोलते हैं इसको, ठीक है। चलो छोटा सा स्ट्रक्चर बना के इसको समझा देती हूँ। उफ, ओ कहाँ चला गया, देखो इस तरीके से, ठीक है, ये है। इसके बाहर क्या होता है, इस तरीके से एक संरचना होती है, ठीक है ना, ठीक है। ये क्या होगा, पार्श्व पाद होगा। ये क्या कहलाएगा, पार्श्व पाद कहलाता है, ठीक है। ये क्या होती है, एक स्पेशल स्ट्रक्चर होता है इस नेरिस के अंदर, पार्श्व पाद, ठीक है। अभी आगे जा बताऊंगी कि इसका यूज क्या होता है, ठीक। तो यहाँ पर ये क्या होते हैं, जलीय होते हैं और इसमें संरचना पाई जाती है जो इसमें गति करने में इसकी मदद करती है और रक्षा भी करती है। हम्म, ठीक है ना। चलो अगर इसके परिसंचरण तंत्र की हम बात करते हैं, परिसंचरण तंत्र की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, तो परिसंचरण तंत्र का मतलब कि जो ब्लड है, इसमें रक्त है, वो कैसे क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है, कैसे जा रहा है, है ना। तो यहाँ पर हम रक्त की बात कर रहे हैं कि भाई ब्लड कैसे क्या कर रहा है, फ्लो कर रहा है। यहाँ पर क्या होती है, रक्त वाहिनियां होती हैं, रक्त वाहिनियां मौजूद होती हैं यहाँ पर, जिसका मतलब है भाई हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो परिसंचरण तंत्र है वो कैसा है, बंद है, है ना, बंद प्रकार का है, ठीक है। चलो अगर इसके अब हम पाचन तंत्र की बात करते हैं तो इसका पाचन तंत्र कैसा है भाई, इसका पाचन तंत्र यहाँ पर भी दो छिद्र मौजूद हैं, ठीक है। एक से क्या कर रहा है, वो खाना खा रहा है, ठीक है, अंतःग्रहण कर रहा है, कर रहा है, और दूसरे से क्या कर रहा है, उत्सर्जन कर रहा है, ठीक है। इसका मतलब यहाँ कैसा है, पूर्ण, ठीक है, कैसा है, पूर्ण है, करेक्ट, बिल्कुल। चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अगर हम इन जीवों की बात करते हैं कि भाई ये जीव कैसे होते हैं, एक लिंगी होते हैं, द्विलिंगी होते हैं, तो भाई ये जो जीव होते हैं ये क्या होते हैं, एक लिंगी भी होते हैं, ठीक है, और ये क्या होते हैं, द्विलिंगी भी होते हैं। अगर हम एक लिंगी की बात करते हैं तो यहाँ पर एग्जाम्पल क्या आता है, नेरिस, ठीक है। और अगर द्विलिंगी की बात करते हैं तो यहाँ पर एग्जाम्पल केंचुआ, ठीक है, केंचुआ या जोंक हो गई, ठीक है ना? तो ये दो हो गए। चलो, अब एक लिंगी मतलब कि भाई इनके की एक जीव के अंदर क्या है कि एक ही है, या तो नर है या मादा है। द्विलिंगी का मतलब कि उसमें नर और मादा दोनों मौजूद हैं। तो केचुआ इसका सबसे बेस्ट और कॉमन एग्जाम्पल होता है, ठीक है, क्योंकि ये हर जगह मिल जाता है, जहाँ भी उपजाऊ जमीन होती है ना वहां आराम से देखने को मिल जाता है, जहाँ बारिश होती है ना वहां देखने को मिल जाता है। तो ये आगे आगे भी चल देता है और ये पीछे पीछे भी चल देता है। तो एक तरफ इसकी नर वाला पार्ट होगा, एक तरफ मादा वाला पार्ट होगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है भाई, अब अगर इसके हम उत्सर्जन अंग की बात करते हैं, कहाँ लिखे अब उत्सर्जन अंग, तो भाई क्या है वो? वृक्क, ठीक है, क्या है वो? वृक्क है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर एक और चीज भूल गए हम कि भाई जब हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कि ये द्विलिंगी जीव है, ठीक है, तो इसका मतलब यहाँ पर जनन कैसा है? लैंगिक जनन है। जनन की अगर हम बात करते हैं तो लैंगिक जनन है कि भाई किसमें, क्योंकि एक लिंगी ये रहा, ठीक है, जिसमें एक नर है या एक मादा है, ये ऐसे, ठीक है ना, लैंगिक जनन है, क्योंकि यहाँ पे नर और मादा दोनों है ना, ऐसा थोड़ी है कि नर और नर ही नर है या मादा ही मादा है, नहीं ना। तो यहाँ पर जनन का कौन सा प्रकार है? लैंगिक है, क्योंकि यहाँ पर एक लिंगी जीव भी है और द्विलिंगी भी है, दोनों में क्या है कि भाई दोनों को ही जरूरत है एक दूसरे की। ऐसा नहीं है कि जो है नर अकेला बच्चे पैदा कर लेगा या मादा अकेले कर लेगी, नहीं, चाहे वो एक लिंगी है द्विलिंगी है, यहाँ पे जनन कैसा होगा? लैंगिक होगा। हम्म, चलो ये सब इसके बारे में बात हो गई है। अब थोड़ा देख लेते हैं कि भाई आपकी बुक क्या कहती है। आपकी बुक कहती है कि ये जलीय होते हैं, स्थलीय भी होते हैं, मुक्तजीवी भी होते हैं और पादपों तथा जंतुओं में परजीवी भी होते हैं, जो कि ऑलरेडी मैं आपको बता चुकी हूँ। द्विपार्श्व सममिति मिलती है यहाँ पर, ये त्रिकोरिक होते हैं, एक्टोमीजो एंडोडर्म तीनों मौजूद होती हैं और वास्तविक प्रगुहा पाई जाती है, यानी कि ये किस, यहाँ पे गुहा किससे बनती है? मीजोडर्म के टूटने से बनती है। शारीरिक संगठन अंगतंत्र स्तर है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ऑर्गन्स मौजूद हैं, मतलब यहाँ पे जनन भी हो रहा है, पाचन तंत्र भी है, परिसंचरण तंत्र भी है, है ना, उत्सर्जन भी है। शरीर क्या है, खंडों में बटा हुआ होता है, है ना, तो खंड भवन होते हैं यहाँ पर। अनुलंबीय और गोलाकार प्रकार की मांसपेशियां पाई जाती हैं जो कि गमन में सहायता करती हैं, उनको चलने फिरने में मदद करती हैं। हम्म, चलो जलीय प्राणी नेरिस में पार्श्वपाद यानी कि पैरापोडिया पाए जाते हैं, तैरने में सहायता करते हैं, ठीक है, यानी गति में सहायता करते हैं। बंद परिसंचरण तंत्र पाया जाता है क्योंकि क्या बताया था, यहाँ रक्त वाहिकाएं मौजूद होती हैं, है ना। उत्सर्जन वृक्क या नेफ्रिडिया से होता है, ठीक है। एनालिडा का शरीर नली के भीतर नली के समान होता है, ओके। तंत्रिका तंत्र में अग्र सिरे के पास एक तंत्रिका वलय और इसी से जुड़े शरीर की लंबाई में फैले और परस्पर जुड़े तंत्रिका रज्जु इनमें पाए जाते हैं, जो कि हमने बात करी थी ना, हाँ, कि इसमें तंत्रिका रज्जु पाई जाती हैं, तंत्रिका कोशिकाएं पाई जाती हैं, है ना, ठीक है। और इनमें लैंगिक विधि के द्वारा जनन होता है। और एग्जाम्पल क्या है इसके, नैरिस, फेरेटिमा यानी कि केंचुआ, हिरोडिनेरिया यानी कि जोंक, ठीक है ना, नेरिस, हिरोडिनेरिया, हिरोडिनेरिया, ठीक है, यानी कि जोंक, ऑर्थ्रोपोडा, ठीक है, जिसके बारे में हम सबसे पहले पढ़ने जा रहे हैं। तो वही अगर ऑर्थ्रोपोडा की हम बात करते हैं तो ये क्या होते हैं, ये ऐसे जीव होते हैं भाई जो बड़े ही आसानी से इधर उधर अपने आसपास देखे जा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से देखो, ये हर तरीके का जीव क्या है, ये ये ऑर्थोपोडा में आता है जो हमारे आसपास बहुत ही आसानी से मिल जाता है, ठीक है। बहुत ही खूबसूरत जीव होते हैं ये, अगर आप इन्हें देख सकते हैं। आप सोचोगे मैडम ये तो बड़े अजीब अजीब से लग रहे हैं, पर भाई अजीब से हैं तो क्या हुआ, है तो खूबसूरत। और ये सभी के सभी क्या है, ऑर्थोपोडा है। चाहे आप इन्हें अपने घर में देखें, अपने घर से बाहर देखें, हम्म, ग्राउंड में देखें, पार्क में देखें, स्कूल में देखें, कहीं भी देखो, इनमें से कोई ना कोई जीव आपको मिल ही जाएगा, ठीक है। आपके घरों में उड़ती हुई मक्खियों और मच्छरों से लेकर किचन में पाए जाने वाले कॉकरोच तक, बीटल्स तक, ठीक है, तितलियों तक जो गार्डन में फूलों के ऊपर मिलती हैं, हम्म, और क्या जिन्हें आप कनखजूरा बोलते हो, ये सब every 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 जीव जो भी कुछ है, ठीक है, वो क्या है, ऑर्थोपोडा के अंतर्गत आता है। इसीलिए ये संघ, ये फाइलम क्या है, सारे फाइलमों में से सबसे बड़ा है, क्योंकि इसी संघ में, इसी फाइलम में क्या होते हैं, सबसे ज्यादा जीव पाए जाते हैं, ठीक है। और ये जीव एक दूसरे से अलग है, बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत खूबसूरत है, सब में अलग अलग खूबसूरती है, ठीक है। तो चलो इनकी खूबसूरती को एक एक करके देखते हैं। हम्म, और क्या बात करते हैं, बात करते हैं आज की अपनी क्लास के बारे में भाई हम। ओके, तो इनको हम अपने घर के आसपास, है ना, अपने घर के आसपास ग्राउंड में, घर में और कहाँ, मतलब हर जगह आप इन्हें पा सकते हो। छोटी छोटी मक्खियों से लेके मच्छर तक, ठीक है, कॉकरोच से लेके जो दीवारों पे आपके क्या होते हैं वो स्पाइडर, स्पाइडर हो गए, ठीक है, ये सब चीजें क्या है, ऑर्थोपोडा में आती है। चलो इनके शुरुआती लक्षणों के बारे में बात करते हैं भाई कि इनके कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, ठीक। अब अगर हम सबसे पहले ऑर्थोपोडा की बात करते हैं, ये जो ऑर्थोपोडा है तो भाई ये दो शब्दों से मिलके बना हुआ है, ठीक है। ये क्या है, दो शब्दों से मिलके बना हुआ है। पहला हो गया आपका आर्थो, ठीक है, आर्थो जिसका मतलब क्या हुआ भाई, संधि, ठीक है, संधि यानी कि जॉइंट्स, ठीक है, जॉइंट मतलब पेयर बोल देते हैं, चलो ठीक है, जोड़े या पेयर, वो ज्यादा इजी रहेगा, ठीक है, पेयर बोल देते हैं यानी कि जोड़े में होते हैं, ठीक है, पेयर, ठीक है। दूसरा क्या है, पोडा, ठीक है, दूसरा क्या है, पोडा। पोडा का मतलब क्या होता है, पाद, यानी कि पैर हो गए उसके। तो देखो ये अपने नाम से ही खुद को बता रहा है कि अगर इसके पास पैर मौजूद है तो जोड़े में मौजूद है, ठीक है, कि जोड़े में मौजूद है इसके पास जो पैर है, तो अपने नाम से इसने अपने आप को डिफाइन कर दिया है। ओके चलो ठीक है, फिर अब क्या बात करते हैं भाई, हमने बोला कि ये क्या है, ये सबसे बड़ा संघ है, ठीक है, सबसे बड़ा संघ है, ये सबसे बड़ा संघ है, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ पर हम कह सकते हैं कि ये सबसे बड़ा संघ है और यहाँ पर संधि युक्त पाद पाए जाते हैं, ठीक है, याद रखिएगा सबसे बड़ा संघ है और संधि युक्त पाद पाए जाते हैं, मतलब जोड़े में पैर पाए जाते हैं इसके, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब, अब क्या बात करनी है भाई, अब देखते हैं कि भाई ये जो होता है ये पूरे किसका टू बाय थ्री भाग जो होता है सारे कीटों का, सारे कीटों का, ठीक है, पूरे के पूरे प्राणी जगत में, पूरे प्राणी जगत में ऑर्थोपोडा का होता है, ऑर्थोपोडा का होता है, ठीक है, कि भाई पूरा सारे कीटों को मिला के ये कितना भाग है इसका, टू बाय थ्री, मतलब कि सबसे बड़ा संघ है ये, इसमें सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, आगे बात करते हैं इनके शारीरिक संगठन के बारे में, ठीक है। अगर इनके हम शारीरिक संगठन के बारे में बात करते हैं, शारीरिक संगठन, तो भाई यहाँ पर देखो अगर इसको हम देखते हैं तो यहाँ पर क्या दिखाई दे रहा है हमको कि भाई ये एक घरेलू मक्खी है, है ना, हाउस फ्लाई। तो इसमें क्या है, इसमें अंग मौजूद है, है ना, अंग मौजूद है इसके अंदर, तो इसका मतलब यहाँ पर अंग तंत्र मौजूद है, ठीक है। तो कैसा है शारीरिक संगठन, अंग तंत्र स्तर का, अंग तंत्र स्तर का, ठीक है, ओके, चलो ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। अगर सममिति की बात करते हैं हम यहाँ पर, ठीक है, यहाँ पर अगर हम सममिति की बात करते हैं, सममिति, ठीक है, तो सममिति की बात करें, अगर इसे इसके अक्ष पे से काटते हैं, अक्ष से काटें तो क्या होता है, दो इक्वल पार्ट में कट जाता है, ठीक है, दो इक्वल पार्ट में कट जाएगा। लेकिन अगर इसको हम दो से ज्यादा पार्ट में काटते हैं, एक से ज्यादा पार्ट में, ठीक है, यहाँ पे हमने क्या अक्ष से काटा, यानी कि एक बार काटा, अब अगर इसे हम एक से ज्यादा बार काटेंगे, ठीक है, तो ये इक्वल पार्ट यहाँ पर नहीं होंगे, इक्वल पार्ट नहीं होंगे। तो इसका मतलब यहाँ पर क्या है, द्विपार्श्व, ठीक है, इसका मतलब यहाँ सममिति कैसी है, द्विपार्श्व सममिति यहाँ पर मौजूद है, ठीक है, क्लियर यहाँ तक? हाँ, चलो आगे सममिति की बात देखते हैं। सममिति के बाद क्या आता है हमारा भाई, हम बात करते हैं कि ये क्या होते हैं, त्रिकोरिक प्राणी होते हैं, ठीक है, क्या है ये, त्रि त्रिकोरिक प्राणी होते हैं ये। क्यों भाई? क्योंकि इनके पास क्या होती हैं, तीन जर्म लेयर मौजूद होती हैं, है ना, थ्री जर्म लेयर्स। कौन सी? फटाफट से कमेंट में बताओ, क्योंकि शुरू से लेके अब तक हम यही बात कर रहे हैं कि ठीक है तीन जर्म लेयर हैं, दो जर्म लेयर हैं, लेकिन भाई कौन सी, फटाफट से कमेंट में बताओ, जल्दी से बता दो कौन कौन सी होती है। हम्म ठीक है, सबसे बाहर कौन सी होती है? एक्टोडर्म, फिर मीजोडर्म, फिर एंडोडर्म। एक्टो नाम से बता रही है बाहर, मीजो मतलब मिडल में और एंडो मतलब अंदर, करेक्ट। चलो इसके आगे बात करते हैं। इसके बाद करते हैं भाई कि अगर हम देखें तो क्या बात करेंगे हम, कहाँ लिखे, चलो नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। ये क्या होते हैं, प्रगुहीय प्राणी होते हैं, प्रगुहीय प्राणी होते हैं, ठीक है, यानी कि यहाँ पर जो गुहा का निर्माण हो रहा है, गुहा का निर्माण हो रहा है, ठीक है, वो कैसे होता है, एक्टो, मीजो और एंडोडर्म, किसी के भी टूटने से होता है, ठीक है, एक्टो, मीजो या फिर एंडोडर्म के टूटने से, ठीक है, चलो ठीक है। अब यहाँ पर एक इंटरेस्टिंग सी चीज आती है, हम बात करेंगे इसके ब्लड के बारे में, रक्त के बारे में। तो हम इसे लिखेंगे लाल रंग से, लेकिन दिक्कत ये है कि लाल रंग तो इनमें पाया ही नहीं जाता है। हाँ, फिर भी हम रक्त बोल रहे हैं। हम इसके ब्लड यानी कि रक्त की बात करते हैं तो भाई ये रंगहीन होता है, इसकी जिंदगी रंगहीन होती है। ठीक है, इसकी जिंदगी रंगहीन होती है। इसमें क्या होता है, इसमें एक हीमो, हीमोलिम्फ, हीमोलिम्फ मौजूद होता है। ठीक है, हीमोलिम्फ नाम का पिगमेंट मौजूद होता है जो इसको सफेद रंग देता है। क्या देता है? सफेद रंग। ठीक है, अब देखो अगर हम अपने ब्लड की बात करते हैं तो हमारा ब्लड कैसा होता है भाई? हमारा ब्लड होता है रेड कलर का। अपना अपना हाथ काट के बिल्कुल नहीं देखना है, ठीक है। हमारा ब्लड होता है रेड कलर का। ठीक, क्यों होता है कि भाई उसमें पिगमेंट मौजूद होता है। कौन सा पिगमेंट होता है? हीमोग्लोबिन होता है हमारे पास, है ना। हीमोग्लोबिन की वजह से ही तो लाल रंग आता है। लेकिन इनके पास हीमोग्लोबिन नहीं है, इनके पास क्या है? हीमोलिम्फ है। ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे सफेद रंग मिल रहा है। कभी देखा है कि भाई आपने कभी कॉकरोच को मारा हो तो उसमें सफेद सफेद पानी निकलता है, या कभी मकड़ी आपने पिचाई हो तो उसमें सफेद सफेद पानी निकलता है, है ना। मच्छर के अंदर खून होता है क्योंकि वो हमारा खून चूसता है, उसके अंदर हमारा खून है, है ना। एक जोक था ना ऐसा जिसमें कहते हैं कि मच्छर जो बोलता है कि भाई मुझे मत मारो क्योंकि मेरे अंदर भी तुम्हारा ही खून है, कुछ ऐसा एक जोक था, मुझे याद नहीं आ रहा। ठीक है, ओके। तो इनका रक्त कैसा होता है, इनका ब्लड कैसा होता है? रंगहीन होता है। सफेद बोलना थोड़ा सा ऐसा लगेगा, पर ठीक है, सफेद तो होता ही है, पर रंगहीन बोल देते हैं, कोई बात नहीं। हम्म, ठीक है। तो इनमें क्या होता है भाई, इनका जो रक्त होता है वो क्या होता है? रंगहीन होता है। किसकी वजह से? हीमोलिम्फ की वजह से। हम्म, चलो आगे बात करते हैं। चलो अब इसके अगर हम परिसर, तो इसको हम बोल सकते हैं सफेद रंग यानी कि पारदर्शी पदार्थ, ये लिख देते हैं। ठीक है, पारदर्शी पदार्थ। ठीक है, चलो अब क्या बात करते हैं हम, अब बात करते हैं इसके परिसंचरण तंत्र के बारे में। भाई यहाँ पे हमने इसके बारे में बात करी तो परिसंचरण भी बात करनी पड़ेगी। परिसंचरण तंत्र, यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम। भाई जब ब्लड है तो वो कहीं ना कहीं से तो ट्रैवल कर रहा होगा ना, उसका सर्कुलेशन हो रहा होगा ना। हम्म अगर आपको याद हो तो हमने जब ये चैप्टर स्टार्ट किया था तो वहां पे हमने क्या बात करी थी कि भाई दो तरीके के होते हैं, एक खुला एक बंद, है ना। तो जो बंद वाला होता है उसमें क्या बोला था कि वहां वाहिनियां मौजूद होती हैं ब्लड को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, आपने जब कभी किसी कॉकरोच को पिचाया होगा, हम्म तो क्या हुआ होगा भाई, फटाक से उसमें से सफेद सफेद सा पानी सा निकला होगा, है ना, पच्च जैसे एकदम छप एकदम। तो इसका मतलब ये है कि यहाँ पे क्या है, वाहिनियां मौजूद नहीं है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, खुला परिसंचरण तंत्र है, ठीक है, खुला परि खुले प्रकार का परिसंचरण तंत्र है, ठीक है। मतलब कि इनके शरीर में, इनके शरीर में क्या नहीं है, वाहिनियां, ठीक है, नहीं है, ठीक है। चलो ठीक है, अब अगर हम इसके शरीर के बाहर की बात करते हैं, ठीक है, जो बाह्य संरचना है उसकी बात करते हैं अगर हम यहाँ पर, ठीक है, तो क्या होता है भाई, जो बाह्य संरचना है वो क्या होती है भाई, वो काइटिन से बनी हुई होती है। काइटिन, अरे काइटिन से बनी हुई होती है, काइटिन से बनी होती है, ठीक है, काइटिन से बनी हुई होती है। अब ये जो काइटिन होती है क्या करती है ना, इनको खूबसूरती प्रदान करती है। तितलियों को देखा है कितनी खूबसूरत लगती है। हम्म अब खूबसूरती की बात करें तो ऐसी बात नहीं है कि यार ये टिड्डा सुंदर नहीं लग रहा है, टिड्डा भी प्यारा लग रहा है, बहुत प्यारा सा लग रहा है, हरे सा रंग का। हाँ, इसके बाद अगर हम आ, किसकी बात करें, मक्खी, मक्खी की आ, हमने यहाँ पर क्या देखा था, देखो मक्खी देखो, है ना, कितनी खूबसूरत, कितनी प्यारी लग रही है, है ना। तो ये जो होता है किसकी वजह से होता है, ये इसी की वजह से होता है, किसकी वजह से, काइटिन की वजह से होता है, ठीक है। चलो इसके बाद बात करते हैं कि भाई इनके शरीर की, तो इनके शरीर में क्या होता है भाई, यहाँ पर भी विखंडीकरण होता है, विखंडीकरण होता है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर क्या होता है, अलग अलग भागों से मिलकर बने हुए होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये अलग अलग भागों से मिलकर बने हुए होते हैं। कौन से अलग अलग भाग हो गए भाई, पहला तो सर हो गया, ठीक है, फिर क्या हो गया इसका वक्ष हो गया, फिर क्या हो गया उदर हो गया, ठीक है। तो ये तीन भाग हो गए हैं, ठीक है ना। ये देखो तीन भागों से मिलकर ये बना हुआ है, ठीक है। यहां लिख देते हैं, चलो तीन भाग, ठीक है, वक्ष, सिर, वक्ष और उदर। हम्म चलो इसके आगे बात करते हैं। इसके आगे देखते हैं भाई, अगर हम इनके श्वसन तंत्र की बात करते हैं, ठीक है, अगर हम इनके श्वसन तंत्र की बात कर रहे हैं, क्या है बारहवां नंबर, श्वसन तंत्र। तो भाई श्वसन तंत्र में क्या होता है, अलग अलग जीवों में अलग अलग अंग पाए जाते हैं श्वसन के लिए, ठीक है। जैसे हम इंसान है तो हमारे में सिर्फ और सिर्फ नाक है जिससे हम सांस ले सकते हैं, लेकिन यहाँ ऑर्थोपोडा में क्या होता है भाई, अलग अलग जीवों में अलग अलग प्रकार के तंत्र पाए, हाँ अलग अलग प्रकार का क्या पाया जाता है, श्वसन का तरीका पाया जाता है, ठीक है। जैसे कि सबसे पहले लिखते हैं हम भाई, क्या लिखे हैं, क्लोम हो गया, ठीक है, क्लोम हो गया। दूसरा क्या हो गया, पुस्त, फुस, फुसी, यानी कि फेफड़े, फेफड़े, ठीक है। फिर क्या होता है, आ, यहाँ लिख देते हैं, है उसके यानी पुस्त फुसफुसी मतलब पुस्तक का प्रकार है ना, पुस्तक के प्रकार का। जो लंग्स है वो कैसे हैं, बुक के शेप में, बुक ऐसे होती है ना इस तरीके से, हम्म ऐसे होती है ना, तो ये क्या है, पुस्तक के प्रकार का है, ठीक है, ओके। फिर क्या हो गया भाई, एक और होता है जिसको हम क्या बोलते हैं, श्वसनिकाओं के द्वारा, के द्वारा, ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पर इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज आती है, इसका उत्सर्जन तंत्र, ठीक है। इसके उत्सर्जन तंत्र की अगर बात करते हैं हम, स्टार बना देती हूँ यहाँ थर्टीन पे, उत्सर्जन तंत्र। तो भाई यहाँ पर एक चीज मौजूद होती है, मेलपिगी, मेलपिगी, ठीक है, नलिकाएं, नलिकाएं यहाँ पर मौजूद होती है, ठीक है, इसके उत्सर्जन के लिए, करेक्ट। चलो आगे बढ़े, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है ना किसी को? हाँ चलो ठीक है, आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं और क्या बात करते हैं अब, अब बात करते हैं भाई आगे चल के इसके संवेदी अंग के बारे में बात करते हैं। इसी कलर से लिख लेते हैं, चलो कौन सा नंबर था भाई, तेरह, संवेदी अंग। संवेद क्या होता है, संवेदना यानी कि सेंसिटिविटी हो गया, किसी चीज को महसूस करना, ठीक है। तो अगर हम अपने में बात करें तो हमारा संवेदी अंग क्या है, हमारी स्किन है ना, स्किन है हमारी, कि भाई फटाक से अगर चोट लगती है हल्की सी, सुई चुभ गई तो तुरंत हम लोग कर लेते हैं, या गर्म चीज पे किसी पे हाथ लग गया तो एकदम मम्मी ऐसे कर देते हैं, या कहीं चोट लग गई, कट गया तो एकदम से हमें पता चल जाता है ना। तो हमारी स्किन क्या है, हमारा संवेदी अंग है। लेकिन अगर हम इनकी बात करते हैं तो इनका संवेदी अंग क्या है भाई, इनके पास क्या होता है, देखिए यहाँ एंटीने से खड़े रहते हैं, देखिए है ना, कॉकरोच में भी आगे एंटीने होते हैं, वो यहाँ से ऐसे ऐसे हिलाते रहते हैं, है ना।
और तितलियों में भी होते हैं, मधुमक्खियों में भी होते हैं कि जिस चीज से महसूस करते हैं कि आगे खतरा तो नहीं है या आगे खाने की चीज तो नहीं है कि अच्छा आगे जो है क्या बोलते हैं तितलियां जो है वो क्या, वो जो नेक्टर की खुशबू जो होती है उसको स्मेल कर लेती हैं, हम्म, कि अच्छा यहाँ से खुशबू आ रही है, यहाँ, यानी कि यहाँ पर हमको खूब सारा रस मिल जाएगा इन फूलों से। तो ये काम करते हैं, मतलब ये क्या हुआ, सब संवेदी चीजें हो गई, हम किसी चीज को फील कर रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे संवेदी अंग क्या है भाई, ये क्या होता है महसूस करने के लिए। सबसे पहला क्या आता है भाई हमारा, श्रृंगिकाएं, जिनको क्या बोलते हैं हम, एंटीना, एंटीने, ठीक है। फिर क्या होते हैं, सरल नेत्र हो गए, सरल नेत्र। इसके बाद क्या होते हैं, संयुक्त नेत्र होते हैं, संयुक्त नेत्र। अब संयुक्त नेत्र मतलब क्या हो गया है भाई, फिर रसायन, जरा फटाफट से कमेंट में बताओ, रसायनी ग्राही, फटाफट से बताओ रसायन ग्राही जो होती है, ठीक है, और स्पर्शी ग्राही, ठीक है। अब जरा फटाफट से बता तो दो कि भाई संयुक्त नेत्र क्या होता है, यानी कंपाउंड आईज क्या होती हैं। तो भाई कंपाउंड आईज की अगर बात करें हम, चलो मैं यहां दिखाती हूँ, इसमें ये क्या है, इसकी आई है, ठीक है। ऐसी अगर क्या बोलते हैं हम इनकी आंखों को देखेंगे तो क्या दिखाई देता है भाई कि इस तरीके से ना खूब सारे लेंस होते हैं इनकी आंखों में। एक मूवी आई थी मक्खी करके, अगर आपने देखी हो तो, हम्म, तो उसमें उसमें क्या दिखाया था कि जो उसका हीरो होता है वो क्या बन जाता है, मक्खी बन जाता है। तो जब वो मक्खी बन जाता है तब वहां पे उसको जूम करके एक बार दिखा, कई बार दिखाया कि उसकी आंखों में क्या खूब सारे लेंसेज दिखाए थे, अगर ध्यान हो वो पिक्चर देखी हो तो, मक्खी वाली, है ना। तो क्या होता है, इनकी आंखों में ना खूब सारे लेंसेज होते हैं, है ना, ऐसे कॉकरोच में होते हैं, ठीक है। तो ये क्या करते हैं कि इनकी आंखों में क्या होता है भाई, खूब सारे लेंस आ गए हैं और हर लेंस में दिखाई दे रहा है, हर लेंस से दिखाई दे रहा है, तो वो क्या कहलाता है, संयुक्त नेत्र कहलाता है। हम्म, इन सबके भी अपने अलग-अलग फायदे हैं। चलो, इन अपना क्या होता है ना, हमारी जो आंखें हैं, हम अपनी आंखों से 180 डिग्री देख सकते हैं, ठीक है। 180 डिग्री ऐसा होता है ना, हाँ, तो हम अपनी आंखों से 180 डिग्री देख सकते हैं, यहाँ भी और यहाँ भी और सामने भी। इनको क्या होता है, इनको मतलब अपनी सुरक्षा के लिए ना, मतलब बहुत दूर दूर तक देखना पड़ता है, इस तरीके से, इस तरीके से, इस तरीके से, तो इनको अपने गर्दन घुमानी पड़ती है ऐसे करके। तो इसलिए इन लोगों के पास क्या होती है, इन लोगों से नहीं मतलब इन जीवों के पास, लोग तो हम हैं, तो इन जीवों के पास क्या होता है, कंपाउंड आईज होती है, ठीक है, इनकी रक्षा के लिए, अच्छे तरीके से देखने के लिए। चलो इसके बाद अगर हम बात करें तो भाई ये क्या होते हैं, ये एक लिंगी जीव होते हैं, एक लिंगी जीव होते हैं, यानी कि जो नर और मादा है, नर और मादा अलग अलग होते हैं, अलग अलग होते हैं, ठीक है। अब ये क्या होते हैं? ये अंड प्रजक होते हैं। ये क्या होते हैं? अंड प्रजक, यानी कि यहाँ पर जो संतति का निर्माण हो रहा है, संतति का निर्माण हो रहा है यहाँ पर, वो कैसे हो रहा है? अंडे के रूप में हो रहा है, ठीक है। कैसे हो रहा है? अंडे के रूप में हो रहा है। इस अंडे से क्या होता है? संतति बनती है, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। यहाँ पर हम क्या देख सकते हैं? अप्रत्यक्ष परिवर्धन देख सकते हैं हम यहाँ पर, अप्रत्यक्ष परिवर्धन, यानी कि यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा आपको? लार्वा अवस्था देखने को मिल सकती है, मतलब मिलेगी ही मिलेगी, ठीक है, ठीक है। अब इसके साथ साथ यहाँ पर क्या है ना, इसके साथ साथ यहाँ पर इसके कुछ फायदे भी हैं और इसके कुछ नुकसान भी हैं, ठीक है। तो अगर इसके फायदे की बात करें, यानी कि इसका आर्थिक महत्व की बात करें, आर्थिक महत्व की अगर हम बात करें तो वो भी है। अगर इसके रोगों की बात करें तो भाई वो तो बहुत ही नुकसान वाली चीज है, ठीक है। दोनों चीजें हैं यहाँ पर, हम दोनों चीजें देख लेते हैं फटाफट से। हम्म सबसे पहले हम क्या बात करें भाई, सबसे पहले अगर हम बात करते हैं एपिस मधुमक्खी की, एपिस मधुमक्खी, फटाफट से मुझे कमेंट में बताओ भाई, आप में से कौन से ऐसे लोग हैं जिन्हें पता है कि भाई एपिस मधुमक्खी का आर्थिक महत्व क्या है। हम्म बहुत फेमस मधुमक्खी है ये, सबको पता होना चाहिए। फटाफट से कमेंट में बताओ कि भाई एपिस मधुमक्खी का क्या यूज है, पता चलना चाहिए ना मुझे भी कि आप में से कितनों को मालूम है। बताओ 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 जल्दी से। शहद के काम आती है भाई, शहद बनता है इससे, ये शहद बनाने का काम करती है, ठीक है। चलो अगर हम दूसरी बात करते हैं भाई बॉम्बिक्स, ठीक है, बॉम्बिक्स मोरी, बॉम्बिक्स मोरी, ठीक है, इससे क्या होता है बताओ फटाफट से, इसका भी बताओ बॉम्बिक्स मोरी क्या है भाई। बॉम्बिक्स मोरी क्या है ये? शहतूत के पेड़ पे पाया जाता है ये कीट, है ना, रेशम कीट होता है ये, रेशम कीट होता है, इससे रेशम मिलता है, रेशम का व्यापार होता है इससे, <coughs> ठीक है। चलो अगर हम तीसरे की बात करते हैं भाई, तो तीसरा क्या है?
लेसिफट, ठीक है। इससे क्या होता है भाई? लाख कीट, इससे लाख मिलती है। देखिए लाख कीट जो जिससे लाख मिलती है, मतलब लाख के कंगन भी बनते हैं, अगर आपने देखे हो तो राजस्थान और ये अपने एमपी में बहुत फेमस है लाख के कंगन, तो ये लाख कीट होता है, ठीक है। तो ये तो इसका आर्थिक महत्व हो गया। चलो अब रोगों की बात कर लेते हैं। तो रोगों में भाई सबसे पहले आती है मादा एनाफिलिस। सबको पता है फीमेल एनाफिलिस क्या होती है, फटाफट से कमेंट में बताओ कि ये क्या करती है, फटाफट से बताओ। मादा एनाफिलिस, एनाफिलिस, फटाफट से बताओ। मादा एनाफिलिस मच्छर, हाँ जी, ये क्या करती है? ये फैलाती है मलेरिया। है तो मच्छर भाई, लेकिन बहुत खतरनाक है ये औरत, ठीक है, मलेरिया फैला देती है। चलो सेकंड की बात करें हम भाई, तो एक आती है क्यूलेक्स मच्छर आता है, क्यूलेक्स मच्छर। ये क्या करता है भाई? ये फाइसेलिया फैलाता है, आ, फाइलेरिया, सॉरी, ये फाइलेरिया फैलाता है, ठीक है, ओके। इसके बाद एक और रोग आता है चिकनगुनिया नाम का, चिकनगुनिया, ठीक है। कौन फैलाता है? एडिस मच्छर फैलाता है उसको, ठीक है। क्या है? चिकनगुनिया, चिकुन गुनिया, उफ, ठीक है। तो ये इसके आर्थिक महत्व और रोग थे, ये आप सभी को अच्छे से पता होना चाहिए, ओके। चलो यहां तक था हमारा संघ ऑर्थोपोडा। इसके बाद एक और संघ आता है, ठीक है। कौन सा संघ आता है भाई? बहुत ही खूबसूरत सा, बहुत ही कोमल से प्राणी होते हैं, कोमल से जीव होते हैं उसमें, ठीक है। कौन सा आता है इसके बाद? जो दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे सबसे बड़ा संघ कौन सा है? ऑर्थोपोडा। दूसरे नंबर का बड़ा संघ जो ऑर्थोपोडा के बाद आता है, आता है मोलस्का। चलो मोलस्का को देख लेते हैं भाई कि ये है क्या एक्चुअल में, ठीक है, इसकी बात कर लेते हैं। अरे उससे पहले चलो आपकी बुक की लाइंस पढ़ लेते हैं। भाई मैं सोचू कुछ तो मिसिंग है। चलो ऑर्थोपोडा पे हमने क्या बात करी? ऑर्थो का मतलब संधि यानी कि जॉइंट्स और पोडा का मतलब पैर, ठीक है, यानी कि पाद। मतलब ऐसे जंतु जिनके पैर जॉइंटेड होते हैं उन्हें ऑर्थोपोडा संघ में रखा जाता है, या ऐसे जंतुओं को ऑर्थोपोड भी कहा, ऑर्थोपोड कहा जाता है, ठीक है।
ये प्राणी जगत का सबसे बड़ा संघ है, ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। इस संघ में कीटों को सम्मिलित किया गया है। इस संघ में क्या आते हैं? कीटे, की अपना इंसेक्ट्स आते हैं, कीट मकोड़े आते हैं। इस पृथ्वी पर पाए जाने वाली संपूर्ण जातियों का लगभग 65% यानी कि टू बाय थ्री मैंने बताया था भाग ऑर्थोपोडा का होता है। सोचो कितना बड़ा ये फाइलम है, है ना, कितने ज्यादा कीट मकोड़े इसमें होंगे। इस धरती पे कितने कीट मकोड़े हैं सोच के देखो, 65% अगर हम बात कर रहे हैं तो। इनमें शारीरिक संगठन अंग स्तर का होता है, ठीक है, ये भी हमने बात कर ली है। इनका शरीर खंडों में बटा हुआ होता है। हम्म, इसमें द्विपार्श्व समिति मिलती है, ये त्रिकोरिक होते हैं और वास्तविक गुहा इनमें पाई जाती है। इनका कंकाल काइटिन से बना हुआ होता है। इनके उपांग मतलब लेग्स संधि युक्त यानी कि जॉइंटेड होते हैं। ये सभी हम ऑलरेडी जो पीछे डिस्कस किया है वहां पे बात कर चुके हैं। इनका शरीर जो होता है सिर, वक्ष और उदर में बटा हुआ होता है। मैंने ये भी बताया था कि देखो भाई ये एक दो तीन, तीन भागों में बटा हुआ है ना। इसमें श्वसन क्रिया शरीर की सतह क्लोम, श्वास नलियों और पुस्तक फुफ्फुसों के द्वारा होती है, मैंने ये भी बता दी थी, है ना। खुला परिसंचरण तंत्र पाया जाता है, हमने ये भी बात करी थी कि भाई कॉकरोचेस को पिच्चे से पिचा दो, क्या होता है फटाक से एकदम से उसमें क्या सफेद सफेद सा कुछ निकलने लग जाता है, ठीक है। इनमें संवेदी अंगों में श्रृंगीकार यानी कि एंटीने, सरल नेत्र, संयुक्त नेत्र, रसायन ग्राही और स्पर्शी ग्राही होते हैं। उत्सर्जन के लिए मैलापीगी नलिकाएं पाई जाती हैं, ये भी बता दिया था, ये इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। हम्म, ज्यादातर एकलिंगी होते हैं, अधिकतर अंडप्रजक होते हैं, ये भी बात कर ली थी हमने। आर्थिक रूप से महत्वपूर्ण कीट, ठीक है, बता दिया है कि भाई एपिस मधुमक्खी, बॉम्बिक्स मोरी यानी रेशम कीट, लेसिफर यानी कि लाख का कीट, ठीक है। अब रोग वाहक जो है भाई मादा एनाफिलिस मच्छर यानी जो मलेरिया फैलाती है, क्यूलेक्स मच्छर जो फाइलेरिया फैलाता है, और एडिस मच्छर जो कि चिकनगुनिया और डेंगू फैलाता है। करेक्ट। ये था हमारा संघ ऑर्थोपोडा। अब आते हैं अपने दूसरे बड़े संघ पे मोलस्का, जहां पे बहुत ही कोमल शरीर वाले क्या पाए जाते हैं, जीव पाए जाते हैं, ठीक है। चलो उनको देख लेते हैं, बहुत खूबसूरत हैं, बहुत प्यारे से हैं, आप भी देख के खुश हो जाओगे। हाँ हाँ, कितना खूबसूरत सी तस्वीर है ये। कौन मुझे बताएगा क्या है ये? कौन बताएगा? जल्दी जल्दी बताओ क्या है ये खूबसूरत सा जीव? आप बोलोगे मैम आप तो हर एक जीव को ऐसे ही खूबसूरत बोलती हो। हम्म, तो भाई इस धरती पे जो भी प्राणी है, जो भी जीव है, वो क्या है, बहुत ही खूबसूरत है। सबकी अपनी खूबसूरती है, सबकी अपनी इंपॉर्टेंस है। आप खुद देखो कितना प्यारा लग रहा है ये। ये क्या हमारे मोलस्का के जीव हैं, ठीक है ना। गौर से देखो इनको, है ना कितने खूबसूरत।
और ये क्या होते हैं भाई, बहुत धीरे चलते हैं, बहुत धीरे चलते हैं। कछुए से तो बहुत ही कम, कछुआ तो फिर भी रेस जीत गया था खरगोश से अगर बात करें तो, पर ये तो बेचारे रेस कभी जीत ही नहीं पाएँगे, इतने धीरे चलते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं भाई दूसरे सबसे बड़े संघ की, जो है मोलस्का। ठीक है, तो इसको अगर हम पहला पॉइंट डालेंगे तो हम क्या डालेंगे भाई, ये क्या है, दूसरा सबसे बड़ा संघ है, ये सबसे बड़ा संघ है ऑर्थोपोडा के बाद। ठीक है, पहले नंबर की जो जगह है वो ऑर्थोपोडा ने सिक्योर कर ली है अपने लिए कि भाई ये मेरी जगह है, कोई नहीं छीनेगा मेरे से। ठीक है, चलो दूसरे पे बात करते हैं भाई, ये क्या होते हैं, बहुत ही कोमल होते हैं बेचारे। ठीक है, बहुत ही कोमल से होते हैं जिन्हें आप देख ही सकते हो। इन्हें देख के तो मुझे ही लग रहा है कि अगर मैं इन्हें छूऊँगी तो पता नहीं क्या होगा इनके साथ। कोमल शरीर के होते हैं ये, कोमल शरीर के होते हैं। ठीक है, चलो ये भी बात कर ली हमने। अब पता चल गई दोनों चीजें। अब चलो इनके आवास के बारे में बात करते हैं कि भाई इनका घर गृहस्थी कहाँ बसती है इनकी। ठीक है, अगर इनकी घर गृहस्थी के बारे में बात करते हैं तो क्या है ये, हम्म क्या है, जल्दी से बता दो भाई, जल्दी से बता दो क्या है ये। तो ये भाई जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं, जलीय और स्थलीय दोनों होते हैं। अरे कुछ तो गड़बड़ हो गई, स्थलीय होते हैं। अच्छा हाँ, यहाँ पे एक चीज और लिख लो कि भाई इनकी बाहरी संरचना जो होती है ना, बाह्य संरचना, वो क्या होती है, एक कठोर कैल्शियम युक्त तो होती है वो। ठीक है, कठोर कैल्शियम कवच मौजूद होता है यहाँ पर। ओके ठीक है, अब अगर अंग तंत्र की यहाँ पर बात की जाए भाई, अंग तंत्र की यहाँ पर बात करते हैं तो भाई अंग तंत्र स्तर का यहाँ पर संगठन है, स्तर का संगठन है यहाँ पर। ठीक है, क्योंकि देखो ना इनके पास भी तो क्या है, अंग मौजूद है ना, है ना, तो इसीलिए तो अंग तंत्र है यहाँ पर, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब सममिति की अगर हम बात करते हैं तो भाई यहाँ पर भी द्विपार्श्व सममिति होती है। अगर हम सममिति की बात करते हैं तो यहाँ क्या है, द्विपार्श्व सममिति मौजूद होती है, ठीक है। क्योंकि अगर हम इसको इस तरीके से काटेंगे ना बीच से, तो ये बराबर हिस्सों में बट जाएगा। हम्म चलो इसके बाद क्या बात करते हैं भाई, ये त्रिकोरिक होते हैं, ठीक, त्रिकोरिक प्राण जीव है ये, त्रिकोरिक, त्रिकोरिक होते हैं ये। तीन जर्म लेयर होती हैं, क्योंकि कौन सी होती है तीन, एक्टो मीजो एंडो, ठीक है। तो ये त्रिकोरिक हो गए हैं, त्रिकोरिक हो गए हैं भाई, प्रगुह्य प्राणी होते हैं ये। अरे आजा, क्या होते हैं ये, प्रगुह्य प्राणी, प्रगुह्य प्राणी होते हैं, ठीक है। अब अगर इनके पाचन तंत्र की हम बात करते हैं, नेक्स्ट पेज पे चल लेते हैं, चलो सेवन एट नंबर, पाचन तंत्र की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो पाचन तंत्र कैसा है भाई, पूर्ण है, क्योंकि ये क्या कर रहे हैं, ये खाना खा भी रहे हैं और उसको बाहर भी निकाल रहे हैं, ठीक है। यानी कि दो यहाँ पे छिद्र मौजूद हैं, खाने के लिए अलग और उत्सर्जन के लिए अलग। तो यहाँ पाचन तंत्र क्या है, पूर्ण मौजूद है, ठीक है। पाचन तंत्र के बाद देखें कि भाई शरीर जो होता है तीन भागों से मिलकर बना हुआ होता है। इनका शरीर तीन भागों से मिलकर बना है, ठीक है। कौन कौन से हैं भाई, सिर हो गया, पेशीय, पाद और अंतरंग कंकुद, यानी कि जिसको हम हम्प बोलते हैं, ठीक है। सिर कौन सा आ गया इसका, ये वाला आ गया, दिख रहा है आपको? चलो दूसरा कलर उठा के दिखा देते हैं। चलो ये आ गया इसका सर, ठीक है, अभी दिख रहा है ना, हम्म, सर आ गया। फिर पेशीय पाद, यानी कि यहाँ जो इसके पैर है ना वो क्या है, वो मस्कुलर है, ठीक है। पेशीय मतलब मसल्स, तो और पाद मतलब पैर, तो ये कैसे मस्कुलर इसके पैर है, ठीक। फिर आता है ये अंतरंग कंकुद, यानी कि ये जो होता है इसको क्या बोलते हैं, हम्प, ठीक है। इसको क्या बोला हमने, हम्प बोला। तो ये तीन भागों से मिलके इसका शरीर बना हुआ है, करेक्ट। चलो आगे बढ़ते हैं। अगर हम संवेदी अंगों की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पर संवेदी अंगों की बात करते हैं भाई, तो क्या है, स्पर्शक होते हैं यहाँ पर, ठीक है, संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए, ठीक है, संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए।
उफ, मरा हो गया ये तो। चलो संवेदनाओं को ग्रहण करने के लिए इतना ही लिख लेते हैं बस। फिर यहाँ पर अगर हम बात करते हैं भाई कि इनका जो मुख होता है ना, तो मुख में क्या होता है, भोजन को पीसने के लिए, भोजन को पीसने के लिए क्या होता है भाई, इनके पास एक स्पेशल चीज मौजूद होती है, इसको स्टार बनाते देते हैं, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, देख लेना। क्या होती है, रेडुला होता है यहाँ पे। रेडुला को क्या बोलते हैं अपन, रेटी जीहा अंग, ठीक है, यानी कि रेडुला इनमें मौजूद होता है, करेक्ट। ओके चलो अब अगर हम बात करते हैं भाई कि ये जीव कैसे होते हैं, ठीक है, अगर हम बात करते हैं जीव कैसे होते हैं, तो ये जीव कैसे होते हैं, एक लिंगी होते हैं, ठीक है, यानी कि जो नर और मादा है दोनों अलग-अलग होते हैं, करेक्ट। ओके अब क्या बात करें भाई, ये अंडप्रजक होते हैं, अंडप्रजक यानी कि अंडों से संतति देते हैं ये। यहाँ पर अप्रत्यक्ष परिवर्धन देखा जाता है, वो भी लिख लो चलो, अप्रत्यक्ष परिवर्धन मिलता है यहाँ पर, ठीक है। अब अगर यहाँ पर हम एग्जाम्पल की बात करते हैं इसके, ठीक है, अगर हम कहाँ लिखे एग्जाम्पल, चलो यहाँ लिख देते हैं एग्जाम्पल। तो इसके कॉमन एग्जाम्पल क्या आते हैं भाई, पाइला हो गया, ठीक है, पाइला मतलब यही जो घोंगा आप देख रहे हो, ठीक है। और क्या गया, ऑक्टोपस हो गया भाई, ऑक्टोपस एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है। तो ये सब क्या थे इसके कुछ लक्षण थे, ठीक है, कॉमन कैरेक्टर्स थे जिसके बारे में हमने बात कर ली। चलो ये छोटा सा है, ठीक है, फटाफट से देख लेते हैं कि भाई ये जो है बुक की लाइन हमसे क्या बोलना चाह रही है, ये भी कुछ कह रही है, इनकी बात भी हम सुन लेते हैं। ये बोल रही है कि भाई ये दूसरा सबसे बड़ा संघ यानी कि फाइलम है, हमने बात कर ली थी, हमने मैंने सबसे पहले यही बताया था कि आर्थ्रोपोडा के बाद ये ही सेकंड नंबर पे आता है। ये जीव कैसे होते हैं, स्थलीय और जलीय दोनों में रहते हैं, ठीक है ना। इनमें अंगतंत्र स्तर का संगठन होता है, ये भी बात की है हमने। द्विपार्श्व सममिति होती है, बता दिया है मैंने। थ्री कोरिक होते हैं क्योंकि तीन जर्म लेयर होती है, एंडो, एक्टो और मीजो। प्रगुहिया वाले प्राणी होते हैं ये, ठीक है। कोमल शरीर वाले प्राणी होते हैं, परंतु इनका शरीर कठोर कैल्शियम के कवच से ढका हुआ होता है, ठीक।
इनका शरीर सिर, पेशीय पाद और एक अंतरंग कुकंद से बना हुआ होता है, जो मैंने बता दिया। कुकंद मतलब उसके ऊपर का जो हम्प होता है, ऐसे उठा हुआ, ये वाला जो होता है, ये। त्वचा एक नरम स्पंजी परत कुंकत के ऊपर प्रवार बनाती है, मतलब ऊपर से के कवच बनाती है। यही कवच जो होता है, ये प्रवार कवच का निर्माण करती है, ठीक है। कुंकत और प्रवार के बीच प्रवार गुहा पाई जाती है, जिसमें पंख के समान क्लोम पाए जाते हैं, जिसका यूज क्या होता है, श्वसन में उसका यूज होता है। श्वसन और उत्सर्जन दोनों में सहायता करते हैं। देखो, इनके सिर पर संवेदी स्पर्शक होते हैं जो संवेदनाओं को ग्रहण करते हैं, ठीक है। इनके मुख में भोजन को पीसने के लिए रेटिजिहा यानी कि रेडुला नामक अंग होता है, ये भी हमने बात कर ली है, ठीक है। इनमें नर और मादा दोनों अलग-अलग होते हैं, इसका मतलब कि ये क्या है, एक लिंगी प्राणी है। और ये क्या होते हैं, अंड प्रजनक होते हैं, यानी कि ये अंडे देते हैं, अंडे से इनकी संतति का निर्माण होता है। उदाहरण देख लो, पायला यानी कि गोहा, पिंकटाडा, ठीक है, सीपिया, लोलियो, एप्लाइसिया, ठीक है, ऑक्टोपस, ठीक है, और डेंटेलियम एक्सेट्रा। इतने टाइम से हमने क्या है, सारे सीक्वेंस सीक्वेंस से पढ़ने जा रहे हैं, हमने ऑलमोस्ट सब कुछ कवर कर लिया है, ठीक है। तो आज क्या बात करने जा रहे हैं हम, इकाइनोडर्मेटा के बारे में बात करने जा रहे हैं। बहुत ही प्यारे से हैं ये सभी, दिखने में दिखने में सिर्फ इनकी भोली शक्ल पे, प्यारी शक्ल पे बिल्कुल नहीं जाना है आपको, ठीक है। ये बहुत खतरनाक होते हैं। हम्म ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अगर हम इनकी बात करते हैं, इकाइनोडर्मेटा के बारे में हम बात करते हैं, तो भाई ये क्या होते हैं, इनको हम क्या बोलते हैं, शूल युक्त प्राणी बोलते हैं इनको हम, ठीक है। शूल युक्त प्राणी, इसका मतलब कि इनके शरीर पे क्या है, शूल मौजूद है, ठीक है। क्या है ये, शूल युक्त प्राणी, इसका मतलब कि इनके शरीर पे क्या है, शूल मौजूद है। शूल मतलब क्या होता है, हाँ, शूल मतलब कांटे, मतलब कांटे, ठीक है, कांटे युक्त शरीर है इनका, ठीक है। जैसे कि हम एग्जाम्पल किसका लेते हैं, ये स्टारफिश, तारा मछली, स्टारफिश, ठीक है, हिंदी में क्या है, तारा मछली। चलो ठीक है, अब हमने इनकी बॉडी के बारे में बात कर ली, हम्म, ये शूल युक्त होती है, लेकिन ये रहती कहाँ है? बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आपको मालूम होगा कि भाई स्टारफिश कहाँ मिलती है। स्टारफिश फटाफट से बता दो कहाँ मिलती है। हम्म, आजा भाई, ये मिलती है हमको जल में, पानी में, ठीक है। तो इसके अगर आवाज की बात करते हैं हम, इसके हमने आवाज की बात करी तो आवाज कहाँ है, समुद्री जल, ठीक है, समुद्री जल। कौन सा? लवणीय। ठीक है, चलो अब इसके शरीर की बात करते हैं हम। हम्म अगर हम इसके श, शरीर की बात करते हैं, शरीर में किसकी? बही कंकाल, यानी कि जो बाहर का कंकाल होता है, क्या होता है भाई वो? वो कैल्शियम से बना हुआ होता है। कैल्शियम कैसा है? कठोर होता है। ठीक है, किससे बना है? कैल्शियम से। ठीक है, कैल्शियम से क्या है? कठोर कवच से बना हुआ होता है ये। ठीक है, ओके, तो इनके बॉडी कैसा है? बाहर से कठोर है। हम्म चलो आगे बात करते हैं। आगे क्या देखें भाई, अगर यहाँ पर हम इनके वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन की बात करते हैं, जो हमने बहुत पहले पढ़ लिया था सबके बारे में, तो उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पर क्या है? अंग तंत्र मौजूद होता है। ठीक है, इसके अंदर अंग तंत्र मौजूद है। तो अगर यहाँ पर अंग तंत्र मौजूद है तो किस प्रकार का कौन सा संगठन यहाँ पे आएगा? फटाफट से बता दो कौन सा संगठन आएगा। हम्म जल्दी से बता दो। यहाँ पर आएगा अंग तंत्र स्तर का संगठन। ओके, ठीक है, चलो अब अगर इसकी सममिति की बात करते हैं हम, ठीक है, सिमेट्री की बात करते हैं। सममिति क्या? सिमेट्री। ठीक है, सिमेट्री की बात कर रहे हैं हम, तो सिमेट्री कैसी है भाई इसकी? हाँ, यहाँ पर ट्विस्ट आ जाता है सिमेट्री के बारे में अगर हम बात करते हैं। यहाँ पर क्या होता है भाई, अगर हम यहाँ पर लार्वा अवस्था की बात करते हैं, लार्वा अवस्था, तो यहाँ पर क्या मिलती है हमको? लार्वा अवस्था में आपको क्या देखने को मिलेगी भाई? हम्म यहाँ पर आपको देखने मिलेगी द्विपार्श्व, द्विपार्श्व। ठीक है, यहाँ क्या देखने मिलेगी? द्विपार्श्व समिति यहाँ देखने की मिलेगी। अब जब यहाँ पर लार्वा है, ठीक है, जैसे कोई बच्चा है, बच्चा क्या होता है? धीरे धीरे बड़ा होता है, कौन सी अवस्था में आता है फिर वो? वो एक परिपक्व, मतलब नहीं परिपक्व नहीं बोलेंगे उसको, वो धीरे धीरे बड़ा होता है। ठीक है, बड़ा होने के बाद क्या होता है, उसके जीवन में कौन सी स्टेज आती है भाई? तो उसके जीवन में दूसरी स्टेज आएगी भाई वयस्क की। ठीक है, कि वो बड़ा भी तो होगा। हाँ, जब वो वयस्क अवस्था में पहुंचेगा, अब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसकी? इकाइनोडर्मेटा की। ठीक है, क्योंकि वयस्क अवस्था में सभी पहुंचते हैं। ठीक है, चाहे वो हम हैं, जीव जंतु हैं, पौधे हैं, सभी पहुंचते हैं वयस्क में। ठीक है, तो यहाँ लार्वा अवस्था में द्विपार्श्व समिति देखने को मिलेगी। और जब वयस्क की बात करते हैं तो वयस्क में हमें क्या देखने को मिल रही है भाई? अरीय।
अरीय सममिति क्या होती है भाई? कि किसी भी एक्सेस से इसको काटो, ठीक है, किसी भी अक्ष से इसको काटो तो क्या होगा, बराबर पार्ट्स मिलेंगे, ठीक है। जैसे ये हमारा स्टार फिश है, हम्म, ये स्टार फिश है, इसको अगर मैं ऐसे काट दूं, ऐसे काट दूं, ऐसे काट दूं, ऐसे काट दूं, कैसे भी काटूंगी ना तो बराबर मिलेंगे, ठीक है, ये बराबर मिलेंगे। तो अरीय का मतलब क्या है कि भाई किसी भी एक्सिस से, किसी भी अक्ष से उसको काटोगे आप तो क्या है, इक्वल पार्ट मिलेंगे, ठीक है। ओके, चलो इसके बाद चलो किसकी बात करते हैं हम, हम्म, आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब यहाँ पर बात करते, ये कितना नंबर था, चलो यही लिख लेते हैं अभी तो, चलो यहाँ सिक्स लिखते हैं, ठीक है। अब बात करते हैं भाई ये त्रिकोरिक होते हैं ये, ठीक है, त्रिकोरिक होते हैं और क्या होते हैं, प्रगुहीय, त्रिकोरिक और प्रगुहीय प्राणी होते हैं, ठीक है। अब त्रिकोरिक का मतलब क्या है, त्रिकोरिक का मतलब है बच्चा यहाँ पे कि इसके पास क्या है, तीन जर्म लेयर है, तीन जर्म लेयर्स। अब फटाफट से कमेंट में बता दो भाई तीन जर्म लेयर कौन कौन सी होती है, क्योंकि मैं पिछले कुछ टाइम से जब से ये चैप्टर चल रहा है लगातार हम थ्री जर्म लेयर्स की बातें कर रहे हैं, तो वो कौन सी है फटाफट से कमेंट में लिख के बता दो, ठीक है। तीन जर्म लेयर कौन कौन सी है बता दो फटाफट से, जल्दी जल्दी से। तब तक मैं आपको बता देती हूँ भाई कि तीन जर्म लेयर कौन सी है। सबसे बाहर होती है एक्टोडर्म, बीच में होती है मीजोडर्म और सबसे अंदर क्या होती है, एंडोडर्म, ठीक है। और दूसरा क्या बोला, ये प्रगुह्य प्राणी है, इसका मतलब यहाँ पर जो गुहा का निर्माण हो रहा है वो किससे हो रहा है, मीजोडर्म से हो रहा है, उसके टूटने से हो रहा है, ठीक है ना। सबको क्लियर यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं। ये हमारा सिक्स था। अब हम सेवेंथ की बात करते हैं। सेवेंथ में अगर हम इसके पाचन तंत्र की बात करते हैं, भाई अब ये जीव है तो खाना पीना तो इसका भी होता होगा ना, ये भी खाता होगा, वरना कैसे जिंदा रहेगा। तो अगर हम इसके पाचन तंत्र की बात करते हैं, पाचन तंत्र, तो इसका पाचन तंत्र कैसा होता है भाई, पूर्ण होता है, ठीक है, यानी कि कंप्लीट होता है, क्योंकि इसके पास क्या है कि भाई इसके पास मुंह है जहां से ये खाना खाता है, ठीक है, एक छिद्र ये हो गया। दूसरा क्या होता है भाई, जिससे क्या करता है, उत्सर्जन करता है, यानी कि एक्सक्रीशन करता है, किसकी, अपशिष्ट पदार्थ, यानी कि जो वेस्ट मटेरियल होते हैं उनका, ठीक है। तो इसीलिए भाई एक से खा रहा है और एक से बाहर ये उत्सर्जित कर रहा है, इसका मतलब इसका क्या है, एक कंप्लीट वे में सब कुछ चल रहा है, हम्म, कहीं भी कोई भी डिस्टरबेंस नहीं है, तो इसीलिए क्या है, ये पूर्ण है, यानी कि कंप्लीट है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, आगे देखते हैं। एट्थ नंबर है भाई हमारा परिसंचरण तंत्र। परिसंचरण तंत्र, यानी कि सर्कुलेटरी सिस्टम। यहाँ पर अगर हम इसके सर्कुलेटरी सिस्टम की बात करते हैं तो कैसा होता है, बता दो फटाफट से कैसा होता है। हम्म तो भाई ये होता है हमारा खुला हुआ। खुला हुआ मतलब जो इसके अंग हैं वो किसमें, रक्त में डूबे हुए हैं। उफ, स्कत लिख दिया मैंने, रक्त में डूबे हुए होते हैं, ठीक है, डूबे हुए होते हैं। इसका मतलब इनके पास क्या है, वाहिकाएं नहीं है, नलिकाएं नहीं है, ठीक है, जो ब्लड को लेके जाती हैं। हम्म तो इसीलिए जो इनके अंग हैं, जो इनके ऑर्गन्स हैं, वो सीधे ब्लड में क्या डुबकी मार रहे होते हैं, ठीक है ना। हम्म चलो आगे बढ़ते हैं। आगे कौन सा कलर उठाते हैं, ग्रीन उठा लेते हैं। चलो इसके बाद देखते हैं भाई, एक इंपॉर्टेंट चीज आती है यहाँ पर इसकी, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज है कि जल क्या है, यहाँ पर जल संवहन तंत्र मौजूद है। अब जल संवहन तंत्र क्या होता है, मतलब वाटर वेस्कुलर सिस्टम, ठीक है, वाटर वेस्कुलर सिस्टम यहाँ पर मौजूद है, ठीक है, जो किसमें मदद करता है वाटर वेस्कुलर सिस्टम, भाई ये मदद करता है किसमें, श्वसन में, हाँ श्वसन में मदद करता है ये, फिर उत्सर्जन में मदद कर रहा है भाई ये, फिर उसके चलने में यानी कि उसके आ, गमन में मदद कर रहा है। चलो जी गमन में मदद हो गया, ठीक है, और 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 भोजन में मदद कर रहा है, ठीक है, तो ये इन सब चीजों में मदद करता है। अब यहाँ पर क्या होता है कि भाई इसका जो मुख होता है, अगर हम इसकी आ, मुख की बात करते हैं, इसकी मुख की बात करते हैं तो मुख में क्या होता है इसके, हाँ मुख में इसके क्या होता है जल्दी से बता दो। हम्म तो मुख में क्या है भाई, अधरता, अधरता, ठीक है, अधरता, ओके, समझ में नहीं आ रहा होगा ना यहाँ लिखा हुआ, अधरता, ठीक है, ये कहाँ होता है अधरता भाग इसका मुख पर होता है, ठीक। और दूसरा जो इसका पृष्ठ भाग होता है, इसका जो पृष्ठ भाग है, पृष्ठ भाग तल पर, तल पर क्या होता है? गुदा। ठीक है, क्लियर यहाँ तक? चलो आगे बढ़ते हैं और थोड़ा सा मैं समझा देती हूँ आपको, किसके बारे में समझा देती हूँ। हम्म, थोड़ा सा इसके जल संवहन तंत्र के बारे में समझा देते हैं। चलो नेक्स्ट पेज पे, ठीक है, इस यहाँ पर। अच्छा एक काम करते हैं, एक ब्लैंक शीट उठा लेते हैं पहले तो। चलो एक ब्लैंक शीट उठा लेते हैं, कीप करते हैं इसको। इसके बाद क्या करते हैं, हम एक ब्लैंक शीट लेते हैं इसके बाद, ठीक है। यहाँ पर ब्लैंक शीट पे बताती हूँ कि भाई, अरे भाई सेलेक्ट करना भूल गए हम पेन, हो गया सेलेक्ट अब, हाँ हो गया। देखो ये क्या होता है भाई, इसका इस तरीके से एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, किसका, स्टार फिश का। आपकी क्लास में नहीं है लेकिन समझने में भी कोई बुराई नहीं है, है ना, समझने में भी कोई बुराई नहीं है, समझ लो, समझ लोगे तो आपके लिए अच्छा हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से होता है। फिर क्या होता है भाई, यहाँ पर इस तरीके से एक कैनाल निकली हुई होती है, ठीक है। और फिर क्या होता है, कैनाल निकली हुई होती है, फिर यहाँ पर एक इस तरीके से स्ट्रक्चर होता है, ठीक है, ठीक है। चलो फिर इसके बाद एक और आता है, क्या आता है कि ये जो है इसके बाहर इस तरीके से छोटे छोटे क्या होते हैं, छिद्र होते हैं, ठीक है, छोटे छोटे छिद्र होते हैं, सब में होते हैं। ये किसका वाटर वेस्कुलर सिस्टम है, स्टार फिश का, ठीक है। तो ये दो पे बना दिया, ये सब पे ऐसा ही होता है, ओके, कंफ्यूजन नहीं रखना है बिल्कुल भी। चलो अगर हम इनके नाम की बात करते हैं ना, तो भाई नाम क्या है कि सबसे पहले ये जो सबसे पहला वाला होल है, यानी कि प्रथम छिद्र है, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं भाई मेंडी पोर, ठीक है, इसको हमने बोला मेंडीपोर। अब ये जो एक कैनाल जैसी एक नलिका निकली हुई नलिका है कैनाल जैसी, इसको क्या बोलेंगे हम, इसको बोलेंगे भाई स्टोन कैनाल, ठीक है। चलो अब ये किससे कनेक्टेड है, ये इस स्ट्रक्चर से, गोल से स्ट्रक्चर से कनेक्टेड है, है ना। इसको क्या बोलेंगे हम, इस स्ट्रक्चर को आप बोलोगे रिंग कैनाल, क्योंकि रिंग के शेप में है ना ये कैनाल, है ना, ठीक है। चलो फिर ये जो बाहर इस तरीके से निकली हुई है, इनको क्या बोलेंगे हम, रेडियल कैनाल, रेडियल कैनाल बोलेंगे इनको, ठीक है। अब मैंने क्या बताया कि ये छोटे छोटे से छिद्र यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है, ये छोटे छोटे छिद्र क्या है, इस रेडियल कैनाल के ऊपर मौजूद है। ये क्या कहलाएंगे, ये कहलाएंगे लेटरल पोर या छिद्र, ठीक है। तो ये है इसका सीन कि भाई इसका वाटर वैस्कुलर सिस्टम इस तरीके से होता है। अब यहाँ होता क्या है, चलो वो देख लेते हैं। दूसरा कलर उठा लेते हैं, है ना, समझने के लिए। चलो अब होता क्या है कि ये क्या करता है भाई, ये पानी में रहता है, तो पानी से ही क्या लेगा, ऑक्सीजन भी लेगा ये पानी से ही, उसी से अपना क्या लेगा, खाना भी लेगा, वहीं पे उत्सर्जन भी करेगा, सब सारा जो क्रियाक्रम होता है, सारा काम, सारा काम होता है <laughs> क्रियाक्रम, सारा काम जो होता है, ठीक है, हाँ कार्यक्रम बोलना था मुझे, सारा कार्यक्रम जो होता है कहाँ होता है, उसका पानी के अंदर होता है, ठीक है। तो क्या करेगा ये, क्या करेगा, चलो पानी को ग्रहण कर लेगा, ठीक है, पानी को ग्रहण किया इसने, ठीक है, कहाँ से, यहाँ से ग्रहण किया इसने पानी को, ठीक है। अब ये पानी धीरे धीरे इससे, किससे, स्टोन कैनाल से होते हुए, स्टोन कैनाल से होते हुए कहाँ पहुंचेगा ये, इस रिंग कैनाल में पहुंच गया पानी, ठीक है। ये क्या है, वाटर है, ठीक है। ये कहाँ ट्रेवल कर रहा है देखो, इस मेंडीपोर से होते हुए कहाँ, मेंडीपोर से इसने अंदर लिया वाटर, ठीक है। फिर इस स्टोन कैनाल से होते होते कहाँ पहुंच रहा है देखो, ये रिंग कैनाल में पहुंच गया है, ठीक है, इस रिंग कैनाल में पहुंच गया। यहाँ पर ये जो रिंग कैनाल है, ठीक है, यहाँ पर ये जो रिंग कैनाल है, यहाँ पर क्या है, डिसॉल्व ऑक्सीजन है, ठीक है, और खाना है इसका सारा, सब कहाँ है वो, यहाँ पर है, ठीक। अब यहाँ से कहाँ जाएगा, ये पूरी बॉडी में जाएगा, ठीक है, इस यहाँ से कहाँ जाएगा, पूरी बॉडी में फैल जाएगा, जैसे भी इसको फैलना होता है, ठीक है। अब यहाँ से जब इसने पूरी बॉडी में खाना पीना सब चला गया है, ऑक्सीजन चली गई है, तो जब खाया है तो इसका मतलब भाई वेस्ट मटेरियल भी होगा यहाँ पर, है ना, ऑक्सीजन ली है तो कार्बन डाइऑक्साइड भी होगी, ठीक है ना, वेस्ट मटेरियल हो गया सब कुछ। तो अब यहाँ क्या होगा भाई, यहाँ जो अपशिष्ट पदार्थ बनेगा इसकी बॉडी में वो कहाँ जाएगा, वो ये जो रेडियल कैनाल है, ठीक है, ये जो रेडियल कैनाल है इसके ऊपर जो छोटे छोटे से पोर्स है ना, ठीक है, छोटे छोटे छिद्र है, इनके थ्रू क्या हो जाएगा, बाहर आ जाएगा अपशिष्ट पदार्थ, ठीक है। अपशिष्ट पदार्थ क्या होगा भाई, यहाँ से बाहर आ जाएगा, ठीक है, यहाँ से कहाँ आ गया, ये बाहर आ गया, करेक्ट, बिल्कुल ठीक है। मतलब इसका भाई खाने की शुरुआत, जल की शुरुआत यहाँ से हुई, वाटर यहाँ से मेंडीपोर से होता हुआ कहाँ गया, स्टोन कैनाल, स्टोन कैनाल से कहाँ है, रिंग कैनाल में आ गया, रिंग कैनाल से क्या हुआ भाई, यहाँ सारा न्यूट्रिशन और इसका ऑक्सीजन वगैरह सब कुछ था, सारा प्रोग्राम यहाँ चला, ठीक है। उसके बाद जब पूरी बॉडी में पहुंच गया वो, ठीक है, उसके बाद जो क्या बच गया, वेस्ट, वेस्ट मटेरियल बच गया। वो वेस्ट मटेरियल कहाँ से निकला कि भाई ये जो क्या है रेडियल कैनाल के ऊपर छोटे छोटे पोर्स हैं, इनसे बाहर आ गया, खत्म। तो ये है इसका वाटर वेस्कुलर सिस्टम, ठीक है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ के चलो, एक यहाँ पर चीज आती है भाई, इंपॉर्टेंट है, हमने क्या टेन तक देख लिया था ना, इलेवन पॉइंट, ठीक है, इलेवन पॉइंट देखते हैं कि यहाँ पर किस चीज की कमी है। यहाँ पर कमी है स्पष्ट उत्सर्जन तंत्र की, ठीक है, यहाँ पर क्या है, स्पष्ट उत्सर्जन तंत्र का अभाव है, ठीक। अब क्या है कि भाई चलो हमने इतनी सारी चीजें इनके बारे में पढ़ ली है, पर हमें ये नहीं पता कि भाई ये प्राणी, ये जीव, ये जो है कैसे होते हैं, ऑर्गेनिजम्स। तो ये ऑर्गेनिजम्स कहते हैं यूनिसेक्सुअल होते हैं, यानी कि एक लिंगी होते हैं, ठीक है। ये क्या है, ये जो प्राणी है, ठीक है, वो क्या है, एक लिंगी है, यानी कि यूनिसेक्सुअल है ये, यूनिसेक्सुअल, ठीक है। अब यूनिसेक्सुअल है तो यहाँ पर क्या है भाई, यूनिसेक्सुअल यानी कि नर और मादा क्या है, दोनों अलग-अलग है। नर और मादा क्या है, दोनों अलग-अलग, ठीक है, नर और मादा यहाँ पे दोनों अलग-अलग है। चलो आगे बढ़ते हैं, फिर देखते हैं फोर्टीन पॉइंट अपना। अगर हम बात यहाँ निषेचन की करते हैं तो निषेचन यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बाह्य निषेचन होता है, ठीक है, यानी कि बाहर होता है। कैसे कि भाई ये क्या होते हैं, ये जो इकाइनोडर्म्स होते हैं ये क्या करते हैं, ये जो इकाइनोडर्म्स हैं यहाँ पर क्या होता है भाई, इनका निषेचन इनके शरीर से बाहर हो रहा है, ठीक है, क्योंकि ये जल में है तो जल में इनका निषेचन हो जाएगा, बाहर यानी कि जल में, ठीक है। और एक और चीज भाई यहाँ पर, यहाँ पर क्या है, अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष परिवर्धन देखने को मिलता है, ठीक है। अप्रत्यक्ष परिवर्धन का मतलब हो गया यहाँ पे लार्वा अवस्था, लार्वा अवस्था देखने को मिलती है, ठीक है। ये हमने पहले ही बात कर ली थी कि यहाँ पर लार्वा अवस्था देखने को मिलती है, और उसके बाद क्या है, लार्वा के बाद एक और अवस्था बताई थी, फटाफट से बताओ कमेंट में कौन सी थी वो अवस्था, बताओ जल्दी से। वेरी गुड, कौन सी है वो, वयस्क, ठीक है। तो यहाँ पर अप्रत्यक्ष परिवर्धन देखने को मिलता है। हम्म, चलो फटाफट से क्या करते हैं अपन, अब देख लेते हैं कि भाई हमारी बुक हमसे क्या बोल रही है। ओके, चलो, ठीक है। तो बुक हमसे क्या कह रही है? तो बुक हमसे कह रही है भाई कि इन्हें इकाइनोडर्मेटा इसलिए कहा जाता है क्योंकि इस संघ के प्राणियों में कैल्शियम युक्त कंकाल पाया जाता है, ठीक है, जो हमने शुरू में ही बता दी थी। और इनके शरीर पर क्या होते हैं? कंटक यानी कि कांटे पाए जाते हैं, यानी कि शूल पाए जाते हैं। हम्म सभी समुद्री प्राणी होते हैं, ये भी हमने बात करी थी। हम्म ठीक है, इनमें अंग तंत्र स्तर का संगठन होता है। क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर क्या है? ऑर्गन सिस्टम मौजूद है। इसकी बॉडी में क्या है? ऑर्गन्स हैं, इसी वजह से ऑर्गन है तभी तो ऑर्गन सिस्टम होगा, है ना। हम्म ये क्या होते हैं? त्रिकोरिक होते हैं क्योंकि तीन जर्म लेयर मौजूद होती हैं, एक्टो एंडो मीजो। प्रगुहिका वाले प्राणी होते हैं ये, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। इनके लार्वा में द्विपार्श्व सममिति होती है जबकि वयस्क अवस्था में अरीय सममिति पाई जाती है। ये भी हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। पाचन क्या होता है भाई? पूर्ण होता है क्योंकि दो छिद्र मौजूद होते हैं, दो पोर होते हैं, एक खाने के लिए और एक एक्सक्रीशन के लिए। मुख अधरतल पर तथा गुदा पृष्ठ तल पर पाई जाती है, ठीक है, ये भी हमने बात कर ली थी। यहाँ पर जल संवहन तंत्र यानी कि वाटर वैस्कुलर सिस्टम मौजूद होता है, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस किया है, ठीक है, जो गमन में, भोजन में, श्वसन में और उत्सर्जन में क्या कर रहा है? हेल्प कर रहा है इसकी, ठीक है। उसके डायग्राम भी मैंने आपको समझा दिया है। अभी मतलब उस डायग्राम की नीड नहीं थी, लेकिन मैंने समझा दिया ताकि आपको पता चले कि अच्छा इसकी बॉडी में ऐसा कुछ हो रहा है, ठीक है। अब उत्सर्जन तंत्र का यहाँ अभाव होता है, ये भी ठीक है, ठीक है। नर और मादा दोनों अलग-अलग होते हैं, हाँ, क्यों? इस क्योंकि ये एक लिंगी प्राणी होते हैं, ठीक है ना। फिर निषेचन बाहर होता है, कहाँ? जल में होता है। अब एग्जाम्पल अगर हम देखें तो क्या है भाई? एस्टेरियस यानी कि तारामीन, एंटीडोन यानी कि समुद्री लिली, एकाइनस यानी कि समुद्री अर्चिन, ओफ्यूरा यानी कि भंगूर तारा, कुकुमेरिया यानी कि समुद्री क्या है? करकटी। देखो यहाँ क्या है? समुद्री लिली, ठीक है, कौन सा है समुद्री लिली? ये एंटीडोन, एंटीडोन, ठीक है, ये समुद्री लिली है ये, ठीक। ये क्या है? ओफियूरा यानी भंगूर तारा, ये रहा ना ओफिया, है ना, भंगूर तारा, ठीक है। और उसके बाद ये क्या है? सबसे लास्ट वाला था ना कुकुमेरिया यानी कि समुद्री करकटी, हम्म ठीक है। ये कुछ कुछ क्या है? क्यूकम्बर जैसी शेप होती है, खीरा जैसी, इसीलिए इसका नाम कुकुमेरिया है, ठीक है। हाँ, फिर एक और था ना देखो एकाइनस यानी कि समुद्री अर्चिन, ये क्या है ना, कांटे जैसी शेप में होते हैं ये, ठीक है ना, सी अर्चिन भी बोलते हैं इनको, ठीक।
तो ये सब था इसके बारे में। ओके, तो यहाँ पर हमारा इकाइनोडर्मेटा खत्म। लेकिन ये लेक्चर अभी खत्म नहीं हुआ है भाई कि आप सोचो कि मैडम अभी टाटा बाय बाय बोल देगी आपको, नहीं। इसके बाद आज हम एक और संघ के बारे में बात करेंगे, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग सा है, मजा आएगा उसको भी पढ़ने में। देखो पढ़ाई तो करनी पड़ेगी, ठीक है, बिना पढ़े तो काम चलेगा नहीं। आपको ये चैप्टर बोरिंग लग रहा होगा, लेकिन इतना इंटरेस्टिंग चैप्टर है ना, ये थ्योरी वाला पार्ट है। क्यों? क्योंकि ऑलमोस्ट चीजें इसमें सेम चलती आ रही हैं, सब सेम चलती आ रही हैं, है ना। तो कहीं से कहीं कंफ्यूजन होना ही नहीं चाहिए चीजों में। और इतना इजी है, स्कोर कर सकते हो मार्क्स इसमें बहुत इजीली, अगर शर्त ये है कि तमीज से पढ़ा जाए। नहीं पढ़ोगे तो आपका अपना रिस्क है। हम्म, चलो अब बात करते हैं हम संघ हेमिकॉर्डेटा के बारे में, ठीक है। तो अगर हेमिकॉर्डेटा के बारे में करें हम बात, तो भाई सबसे पहले हम क्या देखते हैं कि ये जो होते हैं इस फाइलम में, हेमिकॉर्डेटा में, ये जो जीव हैं ये कैसे होते हैं, कृमि, यानी कि कृमि क्या होते हैं, इंसेक्ट, ऐसे दिखते हैं, ठीक है। कैसे दिखते हैं ये, कृमि के समान होते हैं, होते हैं, ठीक है। अब ठीक है, चलो इनके अगर हम आवास की बात करते हैं कि भाई ये कहाँ देखने को मिलते हैं हमको, तो ये हमको कहाँ देखने को मिलेंगे, आवास की बात करें तो भाई ऑब्वियसली कहाँ मिलेंगे, जल में मिलेंगे। कौन से जल में मिलेंगे भाई, ये समुद्री जल में मिलेंगे, समुद्री जल में, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ना एक ट्विस्ट आता है कि समुद्री जल में तो मिलेंगे, ऐसा थोड़ी कि हवा में तैरते रहेंगे, पानी के अंदर से मछलियां तैरती हैं, नहीं, कहाँ मिलेंगे ये, कि समुद्र है, है ना, समुद्र के नीचे कहीं ना कहीं तो कहीं ना कहीं तो जमीन होगी ना, हाँ। तो अगर समुद्र के नीचे, अगर नहीं मतलब होती है कि जब समुद्र के नीचे खूब गहरे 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 में भी जाओगे तो क्या है, नीचे जमीन मिलेगी। उस जमीन में क्या करते हैं ये, गड्ढे बनाते हैं, गड्ढे बना के उनके अंदर घुस के रहते हैं, वो इनका निवास स्थान होता है, ठीक है, रहने की जगह होती है, ठीक है। तो कहाँ मिलेंगे ये आपको, ये कहाँ मिलेंगे भाई, ये मिलेंगे भूमि में, ठीक है, भूमि में गड्ढे बनाकर, गड्ढे बनाकर। क्लियर? हाँ चलो अब भाई सबके निवास स्थान होते हैं, सबको रहने के लिए घर चाहिए, तो बेचारे बेघर क्यों रहे, इन्होंने सोचा चलो ज्यादा मेहनत नहीं करते, गड्ढे बनाकर ही रह लेते हैं, जगह तो मिलेगी कहीं ना कहीं।
चलो अब किसकी बात करते हैं भाई, चलो अब हम इसके अगर संगठन की बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर भी क्या है भाई, अंग तंत्र मौजूद है, यानी कि ऑर्गन सिस्टम मौजूद है। तो किस तरीके का यहाँ पर संगठन हुआ, यानी कि ऑर्गेनाइजेशन हुआ, तो यहाँ पर भाई अगर हम अंग तंत्र की बात कर रहे हैं तो कैसा मिलेगा वो, अंग तंत्र स्तर का संगठन यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है। चलो फिर फिर बात करते हैं भाई, ये क्या होते हैं, ये द्विपार्श्व सममित होते हैं, ठीक है। और इसके साथ साथ क्या होता है भाई, हाँ, कि अगर यहाँ इनको अक्ष से काटते हैं, एक अक्ष से, तो ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। चलो जी, ये भी समझ में आ गया। बहुत इंटेलिजेंट बच्चे हो आप लोग, बहुत जल्दी जल्दी समझ में आ जाता है, है ना। चलो ये क्या होते हैं, त्रिकोरिक होते हैं, ठीक है, त्रिकोरिक होते हैं, यानी कि इनके पास भी तीन जर्म लेयर मौजूद हैं, ठीक है, तीन जर्म लेयर मौजूद हैं। लेकिन अगर हम इनके शरीर की बात करते हैं तो चलो एक छोटा सा डायग्राम देख लेते हैं। शरीर कैसा होता है भाई इनका, कुछ इस तरीके से होता है बना हुआ, ठीक है, ऐसे, ठीक है, ये ऐसा इनका शरीर होता है। अब ये जो इनका शरीर है ना भाई, ये क्या हो गया, इनका हेड पार्ट हो गया, जिसको हम शुंड बोलते हैं। क्या हो गया, हेड पार्ट, ठीक है। फिर ये क्या होता है, कॉलर होता है, ठीक है। ये क्या कहलाएगा, जो नेक जैसा बना हुआ है, ये क्या है, अपना हेड है। ये क्या है, कॉलर है, ठीक है। फिर अपना ये हिस्सा क्या होता है, ये होता है वक्ष, ठीक है। और लास्ट में हमारे पास लेग्स होते हैं, लेकिन इसके पास क्या है भाई, पूंछ, यानी कि टेल, ठीक है। तो ये क्या है, इसका बॉडी है, ठीक है ना। चलो इसकी बॉडी ये है। अब क्या बात करनी है हमें यहाँ पर कि यहाँ पर अगर हम देखें तो ये क्या होते हैं, प्रगुहीय होते हैं ये, ठीक है, प्रगुहीय है। अब जब शरीर की हमने बात कर ही ली है तो शरीर कैसा है भाई इसका, सेवेंथ। अगर हमने शरीर की बात की है तो शरीर किस चीज में डिवाइड है, इसके शुंड में डिवाइड है, यानी कि हेड में, ये हो गया शुंड, ठीक है। फिर क्या है भाई, फिर कॉलर है, और कॉलर के बाद पूंछ है, ठीक है। तो ये इसका क्या हो गया भाई, शरीर इस तरीके से होता है। और ये सब किस में मौजूद होता है, एक बेलनाकार में होता है शरीर इसका, बेलनाकार शरीर होता है इसका, ठीक है, ओके, चलो ठीक है। अब क्या बात करते हैं, हाँ एक और चीज यहाँ पर भाई कि यहाँ पर इसका ये जो शुंड होता है, ये जो पोर्शन है, ये किस लिए होता है भाई, इससे उत्सर्जन की क्रिया होती है, ठीक है, उत्सर्जन अंग होता है, ठीक है। यहाँ पर जो उत्सर्जन अंग होता है, चलो नेक्स्ट पेज पे लिख देते हैं हम सेवेंथ पॉइंट बनाकर कि उत्सर्जन अंग जो होता है क्या कहलाता है वो, फटाफट से कमेंट में बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए क्या होता है। हम्म, बता दीजिए फटाफट से, जल्दी से बता दीजिए क्या होता है उत्सर्जन अंग। वो कहलाता है भाई, क्या कहलाएगा, स्टोमोकॉर्ड, ठीक है, स्टोमोकॉर्ड कहलाएगा। अरे स्टोमोकॉर्ड, ठीक है, जो कि पृष्ठ रज्जु जैसा होता है संरचना में, इसलिए, ठीक। चलो आगे बात करते हैं, एट्थ पॉइंट पे आ जाओ। अब इसके अगर सर्कुलेटरी सिस्टम यानी परिसंचरण तंत्र की अगर हम बात करते हैं तो वो कैसा होता है, बंद होता है, क्लोज यानी कि। उसमें क्या था इससे पहले वाले में, इससे पहले जो पढ़ा था हमने वो क्या पढ़ा था हमने, हाँ इकाइनोडर्मेटा, वहां पे हमने क्या देखा था कि वहां पर जो परिसंचरण तंत्र था यानी कि जो सर्कुलेटरी सिस्टम था वो खुला हुआ था, जो उसके ऑर्गन्स थे वो ब्लड में डूबे हुए थे। लेकिन यहाँ पर क्या है, यहाँ पर भाई ये बंद है यानी क्लोज है, प्रॉपर सिस्टम है हर तरीके का कि भाई इस ऑर्गन में जाने के लिए ये वाला क्या वेसल, ये जो वाहिका है ये जाएगी, हम्म, यहाँ पर ये सीन है, ठीक है। तो यहाँ परिसंचरण तंत्र कैसा है, बंद है, ठीक। चलो इसके बाद क्या बात करनी है भाई, इसके बाद हम देखते हैं अगला नाइन्थ वाला देखते हैं अपना कि ये, ये कैसे प्राणी होते हैं, ये होते हैं एक लिंगी, ठीक है, एक लिंगी होते हैं यानी कि यूनिसेक्सुअल होते हैं ये। अरे बाप रे, मैंने इसको अलग अलग क्यों लिख दिया, एक लिंगी यानी कि यूनिसेक्सुअल, ठीक है, होते हैं, ठीक है। चलो अगर हमने अब ये बात कर ली है तो हमें ये भी पता होना चाहिए भाई कि यहाँ पर जनन किस तरीके से होता है। अगर हम यहाँ पर जनन की बात करते हैं तो जनन कैसे होता है, यहाँ पर लैंगिक होता है, ठीक है, लैंगिक होगा, लेकिन कहाँ होगा, शरीर से बाहर होगा, ठीक है, यानी कि बाहर होता है निषेचन, ठीक है, बाहर होता है निषेचन। ठीक है, चलो बाहर कैसे होता है भाई? अगर हम बाहर की बात करें तो अगर हम देखें तो हमने क्या बात करी थी कि समुद्र में रहते हैं ये, ठीक है। सपोज करो भाई ये समुद्र है, अब समुद्र में नीचे कहीं जमीन पे ये यहाँ पर क्या है, गड्ढे बनाकर रह रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर ये नर है और ये मादा है, ठीक है, ये दोनों नीचे गड्ढे बनाकर रह रहे हैं। अब मादा क्या करेगी भाई, यहाँ से एग रिलीज करेगी, है ना। अब पानी में उसने रिलीज कर दिए, अब नर क्या करेगा, नर अपना जो है यहाँ पे मुख छोड़ेगा, तो ये दोनों का संलयन हो जाएगा यहाँ पर, तो पानी में हो गया, ठीक है, संलयन इनका, तो क्या है, बाह्य निषेचन हो गया, यानी कि बाहर हो गया ये, ठीक है। तो चलो आगे देखते हैं। अब यहाँ पर लार्वा अवस्था देखने को मिलती है, लार्वा अवस्था। अब यहाँ पर क्या है, इस लार्वा अवस्था का नाम दिया गया है कि भाई कौन सी है ये लार्वा अवस्था यहाँ पे, तो इस लार्वा अवस्था का नाम क्या है, टोनेरिया, टोनेरिया लार्वा, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम विकास की बात करते हैं, यहाँ पर अगर हम विकास की बात कर रहे हैं तो भाई क्या है, अप्रत्यक्ष परिवर्तन देखने को मिलेगा, क्योंकि लार्वा है यहाँ पर, है ना, लार्वा है यहाँ पर, तो क्या देखने को मिल रहा है हमको, अप्रत्यक्ष परिवर्तन देखने को मिल रहा है। और अगर इसके एग्जाम्पल की बात करें तो बेलेनोग्लोसस, ठीक है, जिसके बारे में हमने कहा यहाँ पे अभी नहीं, इधर ये बना के बात करी थी, ठीक है, ये क्या है, बेलेनोग्लोसस, ठीक है। चलो अब ये पढ़ लिया है, चलो देख लेते हैं थोड़ा सा कि भाई हमारा जो बुक का टेक्स्ट है वो हमें याद कर रहा है कि प्लीज आओ प्लीज आओ, मुझे भी एक बार पढ़ लो, तो चलो इसको देख लेते हैं। तो सबसे पहले इन्हें कॉर्डेटा संघ में रखा गया था, ठीक है, सबसे पहले इनको कॉर्डेटा संघ में रखा गया था, लेकिन बाद में क्या हुआ, इन्हें अरज्जुकीय यानी कि नॉन कॉर्डेट्स में सम्मिलित कर दिया गया, ठीक है। पहले कहाँ रखा इनको, कॉर्डेट्स में रखा, फिर इनको नॉन कॉर्डेट्स में डाल दिया, ठीक है। ये प्राणी जो होते हैं कृमि के समान होते हैं, जो मुख्य रूप से समुद्री जल में पाए जाते हैं, ये हमने डिस्कस किया था अभी। अब यहाँ पर संगठन कैसा है, अंग तंत्र स्तर का संगठन मौजूद है, ऑर्गन लेवल का क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है यहाँ पर, ठीक है। ये त्रिकोरिक होते हैं, द्विपार्श्व समिति होती है और प्रगुहिका प्राणी होते हैं ये, ये भी हमने देखा था। हाँ, इनका शरीर बेलनाकार होता है, मैंने बताया था, ठीक है। शुंड, कॉलर और लंबे वक्ष में विभाजित होता है, ये भी हमने बात करी थी, ठीक है। और पूंछ भी होती है वहां पे। हम्म, कॉलर क्षेत्र में एक अल्प विकसित संरचना पाई जाती है जिसे स्टोमोकोड कहते हैं, ये हमने बात करी थी, ठीक है। जो पृष्ठ रज्जु के समान संरचना होती है, ये मैंने आपको वहां बता दिया था, ठीक है ना। इसी के कारण इन्हें पहले कॉर्डेटा संघ में रखा था, लेकिन बाद में पता चला कि ये वास्तविक पृष्ठ रज्जु नहीं है, जिस वजह से इन्हें अलग संघ में बाद में रख दिया गया, जिसका नाम क्या हुआ भाई, हेमिकॉर्डेटा रखा गया, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये कॉर्डेटा संघ के आधे अधूरे लक्षण दिखाते हैं, आधे अधूरे लक्षण दिखाते हैं, पूरे तरीके से कॉर्डेटा की तरह नहीं होते हैं, ठीक। हेमी का मतलब क्या है भाई, अर्ध, और कॉर्डेटा का मतलब क्या है, रज्जु की, ठीक है। तो इसीलिए इसका नाम क्या रखा, हेमी क्या, हेमी कॉर्डेटा, ठीक है, यानी कि आधे रज्जु की, जो आधे अधूरे लक्षण दिखा रहे हैं। चलो, परिसंचरण तंत्र खुले प्रकार का होता है यहाँ पर, ठीक है। श्वसन क्या होता है यहाँ पर भाई, क्लोम के द्वारा होता है। अच्छा हाँ, गलती हो गई यार यहाँ पर ना, खुले प्रकार का होता है, ठीक है, ओके। यहाँ पर क्या है, ये ओपन है, ओपन, ठीक है, यानी कि क्या है, खुला हुआ। अच्छा वो ध्यान आ गया, <laughs> ठीक है, चलो चलो ठीक है, ओपन टाइप का है, खुला हुआ है, ठीक है। इनमें श्वसन कैसे होता है, क्लोम के द्वारा होता है। शुंड भाग में शुंड ग्रंथियां पाई जाती हैं, ठीक है, जो उत्सर्जन में सहायता करती हैं, ठीक। ये एक लिंगी होते हैं, ये हमने बात करी थी कि नर और मादा अलग अलग होते हैं, और निषेचन क्या है, बाह्य निषेचन, यानी कि एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन इनमें होता है, ठीक। विकास कैसा है, अप्रत्यक्ष है, यानी कि इनके जीवन में लार्वा अवस्था पाई जाती है, ठीक है, ये हमने बात करी थी। और लार्वा अवस्था का नाम क्या है, टोनेरिया लार्वा, ठीक है, यहाँ लार्वा क्या है, टोनेरिया है। अब एग्जाम्पल क्या है, बेलेनोग्लोसस और सेकोग्लोसस, ठीक है, ये दो इसके एग्जाम्पल है, ठीक है। ये क्या है देखो, ये है सेकोग्लासेस, ठीक है, सेकोग्लासेस, ये है बलेनोग्लासेस, ठीक है। क्लियर सबको यहाँ पर?
और इसी के साथ क्या हो गया, ये लेक्चर हमारा खत्म हो गया। आज का लेक्चर यहीं पे फिनिश, ठीक है। तो आज हमने क्या देखा, आज हमने किसके बारे में बात करी, हम्म, आज हमने बात करी भाई किसके बारे में, इकाइनोडर्मेटा और हेमिकॉर्डेटा के बारे में बात करी, ठीक है। और उम्मीद करती हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा, लेकिन समझ में आना भी जरूरी है और इसके साथ साथ रिवीजन करना भी जरूरी है। देखो अगर रिवीजन नहीं करोगे ना तो क्या होगा, भूल जाओगे। यहाँ अभी जो पढ़ा है वो भूल जाओगे, नहीं रहेगा याद। तो रिवीजन बहुत जरूरी है अपने आप को अपडेट रखने के लिए। तो पिछली क्लासेस जो भी है ना उनको भी हैंड टू हैंड देखते चला करो, बिकॉज बहुत छोटा छोटा बहुत सिंपल सिंपल लैंग्वेज में मैंने समझाया हुआ है ना। एक काम करो ना, एक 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 कॉपी बना लो ना जिसमें छोटे छोटे से पॉइंट्स जो होते हैं ना, जिस तरीके से मैंने क्या लिखा है देखो, ये जो पॉइंट्स लिखते हैं हम, ये क्यों लिखते हैं, यहाँ ये छोटे छोटे पॉइंट इसलिए लिखते हैं कि ठीक है अपने को याद रहे कि अच्छा अगर हमने यहाँ कृमि बोले थे यानी कि इसका शरीर कैसा है, कृमि के जैसा है, ठीक है। आवाज कैसा है इसका, जल है, ठीक है। अंगतंत्र की बात करते हैं तो यहाँ अंगतंत्र स्तर का क्या है, ऑर्गेनाइजेशन है, यानी कि संगठन है। तो ये क्या है देखो सब छोटी छोटी कि द्विपार्श्व समिति है, त्रिकोरिक है, प्रगुह्य है, ठीक है। ये तो क्या है छोटे छोटे से उसमें लिखा हुआ है ये, ठीक है ना। तो ये क्या है भाई, हम बात करने जा रहे हैं, हमने क्या बोला कॉर्डेटा के बारे में, ठीक है। हम बात करेंगे कॉर्डेटा के बारे में, ठीक है। कॉर्डेटा क्या है हमारा, ग्यारहवां संघ है। क्या है ये, ग्यारहवां संघ, इलेवेंथ फाइलम है ये हमारा, ठीक है। अब ये जो कॉर्डेटा होते हैं ये ऐसे जीव होते हैं, ये ऐसे जीव हैं या प्राणी हैं, ठीक है, जिनमें क्या है, जिनमें पृष्ठ रज्जु मौजूद होती है, जिनमें क्या होती है, पृष्ठ रज्जु, ठीक है, मौजूद होती है। पृष्ठ रज्जु या फिर मेरु रज्जु, या फिर मेरु रज्जु इनमें देखने को मिलती है, ठीक है। इनमें क्या हो रही है, देखने को मिल रही है, पृष्ठ रज्जु या फिर मेरी मेरु रज्जु, मेरी रज्जु, ठीक है। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पर मेरु रज्जु क्या, मेरु रज्जु क्या होता है, स्पाइनल कॉर्ड होता है। इसको क्या बोलते हैं अपन, स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। इसको हम बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड, यानी कि जो हमारी रीढ़ की हड्डी होती है ना, यहाँ पर उसकी बात हो रही है, ठीक है। अब यहाँ पर ये दो चीजें हमें देखने को मिल रही है, पृष्ठ रज्जु और मेरु रज्जु, ठीक है। जैसे कि अगर हम एग्जाम्पल ले मेरु रज्जु का तो कौन है, हम इंसान है, हमारे पास है, ठीक है। तो इसका क्या एग्जाम्पल है भाई, हम ह्यूमंस, ठीक है, हम ह्यूमंस, करेक्ट। चलो ठीक है। अब अब अगर हम बात करें कि भाई अभी तक हम क्या है, हमने जो पिछले दस संघ पढ़े थे, दस संघ जो पिछले हमने पढ़े थे अब तक, ये क्या कर दिया मैंने, दस संघ जो अभी तक हमने पढ़े थे। कहाँ से भाई? पोरीफेरा से लेकर, पोरीफेरा से लेकर कहाँ? हेमिकॉर्डेटा तक, हेमिकॉर्डेटा तक, ठीक है, यहाँ तक हमने पढ़ लिए हैं। ये क्या होते हैं भाई? ये अरज्जु, अरज्जु की, अरज्जु की प्राणी, ठीक है। इनको क्या बोलते हैं हम अरज्जु की प्राणी को? नोटो क्या बोलते हैं? जल्दी बता दो। नॉन कॉर्डेट्स या नॉन कॉर्डेटा बोलते हैं, ठीक है। अब ये जो ग्यारहवां संघ है, इस ग्यारहवें संघ की जो हम बात कर रहे हैं इसकी, ठीक है, ये जो ग्यारहवां संघ है इसमें कौन आते हैं? इसमें आते हैं कॉर्डेट्स। कौन आ रहे हैं भाई इसमें? कॉर्डेट्स आ रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब इनमें क्या है, ये कैसे प्राणी है? इनमें क्या है भाई? मेरु रज्जु मौजूद है, ठीक है। इनमें क्या है? मेरु रज्जु, मेरु रज्जु क्या है? मौजूद है। हम्म, तो भाई क्या होगा? ये रज्जु की प्राणी होंगे, रज्जु की प्राणी या संघ, रज्जु की संघ, ठीक है। कौन सा हुआ भाई? कॉर्डेट, कॉर्डेटा, करेक्ट, बिल्कुल। यहां तक कोई डाउट नहीं है किसी को, सबको समझ में आ गया है ना? ओके, आगे बढ़े। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं, हाँ देखते हैं और क्या है इसमें। तो आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा चलो जान लेते हैं इनके बारे में कि भाई क्या है, कहाँ से आए हैं, कैसे हैं, इनकी जिंदगी में क्या-क्या हो रहा है, ठीक है, ये सब जान लेते हैं चलो। क्योंकि जब हम किसी से मिलते हैं, हमारा कोई नया दोस्त बनता है या कोई पड़ोस में रहने आता है, तो हम क्या करते हैं भाई, उसका पिछला जानते हैं ना कि भाई तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, कैसे हो तुम, वहाँ कैसा माहौल था, यहाँ कैसा लग रहा है, ऐसा ही होता है ना। तो यहाँ भी वही कर रहे हैं हम, हम इसके पुरानी पिछली जिंदगी के बारे में जानते हैं, चलो, जो कि बहुत जरूरी है। हम्म, तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसके आवास की, ठीक। लो जी, हम इसके आवास की बात कर रहे हैं, तो ये कहाँ मिलेंगे हमको? ये सभी जगह मिलते हैं, ठीक है, सभी जगह, सभी जगह मिलते हैं ये, ठीक है। सभी जगह कौन कौन सी भाई? कुछ ऐसे भी हैं प्राणी जो जल में मिलते हैं, हम्म, जल में, ठीक है, जैसे कि मगरमच्छ हो गया, मछली हो गई, वेल फिश हो गई, शार्क हो गई, ऑक्टोपस हो गया, टर्टल हो गया, ये सब, ठीक है। फिर कुछ ऐसे होते हैं जो जैसे जो जमीन पर रहते हैं, ठीक है, यानी कि स्थलीय हो गए वो, स्थलीय, ठीक है, हम्म, स्थलीय हो गए हैं जी, ठीक है, चलो मान लेते हैं हम स्थलीय हो गए हैं। अब स्थलीय जो हो गए, जैसे कि हम इंसान हैं, शेर है, भालू है, चीता है और भी एक्सेट्रा एक्सेट्रा एक्सेट्रा, ठीक है, जो स्थल पे मिलते हैं। फिर अब कुछ ऐसे होते हैं जो आसमान में भी मिलते हैं। आसमान में कौन उड़ता है? चिड़िया, है ना, तो आसमान में, ठीक है। तो ये हो गया भाई इनका आवास स्थान, ठीक है, इनका निवास स्थान ये है। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे क्या बात करते हैं अब इनकी भाई, इन इनमें जो कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, जो स्पेशल कैरेक्टर्स होते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है ये नोटोकॉर्ड में आते हैं, हम्म, जिसकी वजह से क्या है ये नहीं, जिसकी वजह से कॉर्डेटा में आते हैं, <laughs> ठीक है। तो देख लेते हैं चलो कौन से हैं भाई, कि भाई इनमें पृष्ठ रज्जु, ठीक है, पृष्ठ रज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड मौजूद हो, ठीक है। ये क्या होती है, बहुत कोमल संरचना होती है, ठीक है। क्या हो गई भाई, कोमल संरचना होती है ये, ठीक है। किससे बनी हुई होती है ये, उपास्थि से बनी हुई होती है, ठीक है, उपास्थि से, ठीक है। तो एक तो इसका पॉइंट ये हो गया। दूसरा क्या होगा कि भाई या तो पृष्ठ रज्जु उसमें मौजूद होगी या दूसरा क्या होगा वहां पे मेरु रज्जु होगी, ठीक है, मेरु रज्जु, ठीक है, मेरु रज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। एच लग गया इसमें, लो हट गया, ठीक है, स्पाइनल कॉर्ड हो गया। अब ये स्पाइन, ये जो होता है ये क्या होता है, बहुत कठोर संरचना होती है, कठोर संरचना होती है। अरे रचना का तो राह ही चला गया, ठीक है। और किससे बनी हुई होती है ये, किससे बनी हुई होती है, अस्थि से बनी हुई होती है, ठीक है, यानी कि हड्डियां, ठीक है, किससे बनी है, अस्थि से बनी है। अब ये दोनों चीजें क्या है भाई, ये याद रखना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि डिफाइन करता है कि हाँ ये मेन कैरेक्टरिस्टिक है भाई इस संघ के जो इतने भी प्राणी हैं उनके, ठीक है। ये क्या है, मेन कैरेक्टरिस्टिक है यहाँ का, करेक्ट, बिल्कुल कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है आप सभी को, ये दोनों चीजें याद कर लेना अच्छे से कि भाई पृष्ठ रज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड, ठीक है, और मेरु रज्जु यानी कि स्पाइनल कॉर्ड। पृष्ठ रज्जु जो होता है कोमल संरचना होती है और मेरु रज्जु कठोर संरचना होती है, वो उपास्थि से बना हुआ होता है और ये अस्थि से बना हुआ होता है। हम्म, क्लियर, ठीक है। चलो इसके बाद एक और चीज आती है, वो भी देख लो आप। फिर यहाँ पर आती है कि भाई क्या, अगर यहाँ पर ग्रसनी की बात, अच्छा हाँ ग्रसनी की बात करते हैं, ठीक है, यहाँ पे ग्रसनी की बात करते हैं, तो अगर हम बात करते हैं भाई ग्रसनी की, तो यहाँ पर क्या होता है, ये युग्मनित, युग्मनित होती है, मतलब यहाँ पर क्लोम छिद्र है। ठीक है, चलो अब एक और स्पेशल चीज आती है यहाँ पर। क्या स्पेशल चीज आती है भाई कि यहाँ पर एक संरचना होती है, संरचना में कुछ अलग सा होता है, संरचना में कुछ अलग मिलता है यहाँ पर। ठीक है, क्या अलग मिलता है भाई? यहाँ पर आपको मिलता है पृष्ठ तंत्रिका रज्जु। ये क्या होता है? पृष्ठ तंत्रिका रज्जु, ये खोखला होता है। ठीक है, ये खोखला होता है। ठीक, अब जैसे जो हमने अब तक पढ़े थे, जितने भी हमने फाइलम पढ़े थे, ठीक है, जितने भी फाइलम, जितने भी संघ थे, वहां हमने क्या देखा था कि उनके पास क्या होते हैं, संवेदी अंग होते हैं किसी चीज को फील करने के लिए। ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये जो पृष्ठ तंत्रिका रज्जु होता है, यहाँ पर क्या होता है, ये तंत्रिकाएं मौजूद होती हैं संवेदनाओं को, मतलब किसी भी चीज को फील करने के लिए कि अच्छा ऐसा है, ऐसा है। ठीक है, खाना है या फिर कोई खतरा है या कुछ, मतलब इस तरीके से संवेदना यानी कि सेंसिटिविटी, मतलब कोई फीलिंग। ठीक है, तो वहां क्या थे, संवेदन, संवेदना के लिए अंग मौजूद थे दूसरे संघों में, यहाँ पर पृष्ठ तंत्रिका रज्जु मौजूद है। ठीक है, ये भी क्या आपका इंपॉर्टेंट है, इसको भी हम स्टार मार्क कर देते हैं। लो जी, कर दिया हमने स्टार मार्क। फिर अगर हम, अरे ये तो फोर्थ पॉइंट था यार। ठीक है, चलो अब अगर हम अगला कलर उठाते हैं, अगली बात करते हैं, तो यहाँ पर अगर हम आ, संगठन की बात करें कि किस तरीके का संगठन यहाँ पर मौजूद है, तो हम जानते हैं कि अगर हमने यहाँ पे इंसानों की बात कर ली है, ठीक है, तो हमें क्या है, अंग तंत्र मौजूद होता है। ठीक है, क्योंकि अंग मौजूद है, है ना, तो अंग तंत्र है, तो हमारे, तो इसमें क्या हुआ भाई, अंग तंत्र स्तर का संगठन मौजूद होता है। ठीक है, अंग तंत्र स्तर का शारीरिक संगठन यहाँ पर मौजूद होता है। ठीक, ठीक है, चलो अम, आगे बढ़े। हाँ चलो, इसके बाद बात करते हैं भाई, कितना था ये, पांच।
भाई ये अगर यहाँ पे इसकी सिमेट्री की बात करते हैं, हम्म, यहाँ पर अगर हम सिमेट्री की बात करते हैं, सिमेट्री यानी कि सममिति की बात करते हैं, अगर हम यहाँ पर सममिति की बात करते हैं, सममिति क्या होता है भाई? सिमेट्री। तो सिमेट्री कैसी है इसकी? द्विपार्श्व, ठीक है, कैसी है? द्विपार्श्व सममिति, ठीक है, मतलब कि इसको अगर हम काटेंगे, ठीक है, तो ये दो इक्वल पार्ट में डिवाइड हो जाएगा, टू इक्वल पार्ट में क्या होगा, ये डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। अब जी नेक्स्ट क्या, नेक्स्ट अगर हम देखें, ठीक है, तो भाई यहाँ क्या होता है, ये त्रिकोणिकी, इसमें ये त्रिकोणिक होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं ये? त्रिकोणिक, यानी कि यहाँ पर क्या है, तीन जर्म लेयर मौजूद हैं। कौन सी भाई? एक्टो, एंडो, मीजो, ठीक है, एक्टोडर्म, एंडोडर्म और मीजोडर्म यहाँ पर मौजूद हैं, ठीक है। यहाँ तक किसी को कोई डाउट बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि भाई आप Doubtnut से जो पढ़ रहे हैं तो डाउट का तो सवाल ही नहीं उठता है ना। हाँ, अब आप बोलते हो मैम तो थ्योरी पोर्शन चला आ रहा है, ठीक है, और बोरिंग है, तो भाई अगर आपने बायो लिया है तो थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों को समझना बहुत ज़रूरी है। ऐसा नहीं है कि आप सिर्फ इंटरेस्टिंग चैप्टर्स के साथ ही क्या कर लोगे, मार्क्स ले जाओगे, नहीं, आपको थ्योरी चैप्टर भी पढ़ने बहुत ज़रूरी हैं। और अभी तो ये क्या है, थोड़े थोड़े पार्ट में है, फिर तो आप इन्हें खूब सारा पढ़ोगे एक एक चीज़ के बारे में, फिर क्या करोगे, फिर तो टोटली बोलोगे मैडम ये तो बोरिंग आ गया है। लेकिन जब आपने बायो लिया है ना तो आपको ये छोड़ना पड़ेगा कि ये बोरिंग है या कैसा है, ठीक है, पढ़ना तो पड़ेगा और पढ़ना तो आप ही को है, है ना। चलो आगे बात करते हैं, ठीक है, यहाँ हो गया। अब, अब, अब क्या होता है भाई, हम्म, नेक्स्ट अगर हम एट्थ पॉइंट की बात करते हैं, ये प्रगुह्य प्राणी होते हैं, ठीक है, प्रगुह्य प्राणी होते हैं, करेक्ट, ओके, ठीक है। आ, नेक्स्ट क्या उठाएं फिर भाई अब, ठीक है, ये क्या हो गए, प्रगुह्य प्राणी हो गए, ठीक है। ये सब जो है हमने यहाँ तक अभी पढ़ लिया इसके बारे में कि ये ये चीजें थी। हम्म, कोई डाउट तो नहीं है, देख लो भाई, पूरे आवाज से लेकर लास्ट तक आ गए हैं हम बिल्कुल। अरे ये क्या हो गया, हाँ ठीक है, आवाज उनके निवास स्थान से लेकर लास्ट तक पहुंच चुके हैं हम, हम्म, कि ये प्रगुह्य प्राणी होते हैं, ठीक है। चलो आगे बढ़े अब, हम्म, यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं है ना, चलो जी आगे बढ़ते हैं। अब चलो देख लेते हैं कि भाई ये क्या बोलना चाह रहे हैं, हमारी टेक्स्ट बुक का जो लाइंस हैं वो क्या हैं, क्या कह रही हैं। तो ये कह रही है भाई इन प्राणियों में चार मूलभूत लक्षण पाए जाते हैं। कौन से होते हैं भाई? पृष्ठ रज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड, पृष्ठ खोखली तंत्रिका रज्जु, ठीक है, बताया था अभी, है ना, यानी कि डोर्सल होलो नर्व कॉर्ड, ठीक है। युग्मित ग्रसनी क्लोम छिद्र, ये भी बताया था, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है, यानी कि फेरेंजियल स्लिट्स और पश्च गुदा, ठीक है, यानी पोस्ट एनल टेल, यानी कि पूंछ, ठीक। दूसरी चीज द्विपार्श्व सममिति होती है, इसमें हमने बात की है, है ना, कि दो पार्ट में इक्वली डिवाइड हो जाएंगे ये, ठीक। त्रिकोरिक होते हैं, यानी कि तीन जर्म लेयर मौजूद है इसमें। प्रगुह्य प्राणी है ये, है ना। अंग तंत्र स्तर का क्या है, संगठन दर्शाते हैं, ये भी हमने बात करी है। करी है कि नहीं करी है? यस मैम, जल्दी से बता दो कि हाँ करी है। हाँ जल्दी से बता दो, करी कि नहीं करी? हाँ चलो, इनमें गुदा के पश्चात पूंछ पाई जाती है, ठीक है, पूंछ सबसे लास्ट का पार्ट है इसका मतलब इसका, ठीक। यहाँ पर बंद परिसंचरण पाया जाता है, यानी कि क्लोज्ड सर्कुलेटरी सिस्टम पाया जाता है यहाँ पर। मतलब कि जो ब्लड होते हैं वो कैसा है, वो ऐसे खुले में नहीं घूम रहा है, है ना, जो ब्लड है वो खुले में नहीं घूम रहा है, वो किसमें, नलिकाओं के द्वारा जा रहा है, वाहिकाओं के द्वारा जा रहा है, ठीक है। क्योंकि जो खुला परिसंचरण तंत्र होता है उसमें क्या होता है कि जो अंग होते हैं, जो ऑर्गन्स होते हैं, वो क्या होता है, ब्लड में ही तैर रहे होते हैं इधर से उधर, ठीक है, ब्लड में ही फैले हुए होते हैं। लेकिन जो क्लोज्ड होता है, जो बंद वाला होता है, इसमें क्या होता है कि ब्लड एक वेसल्स के थ्रू, मतलब नलिकाओं के थ्रू या वाहिकाओं के थ्रू जाता है, ठीक है। चलो ओके, अब एक मेन पॉइंट आता है भाई कि ठीक है, अभी तक हमने क्या बात करी कि भाई जो अभी तक हमने दस संघ पढ़े थे वो क्या है, अरज्जु की है, ठीक है। लेकिन ये जो ग्यारहवां संघ है वो रज्जु की है, ठीक है। तो अब इसमें अंतर क्या है, क्या डिफरेंसेस आ जाते हैं इसमें, तो चलो थोड़ा सा डिफरेंसेस देख लेते हैं कि अच्छा इन दोनों में ये डिफरेंसेस हैं। हम्म चलो देख लेते हैं, बहुत इजी सा है, सिंपल सा है, समझ में आ जाएगा आपको। आ गया अच्छे से तो वेल एंड गुड है, आना भी चाहिए, है ना, इसीलिए आए हो यहाँ पर पढ़ने के लिए, तो पढ़ाई में ध्यान दो, चैटिंग में ध्यान मत दो। हम्म और कुछ बोलते हैं ना कि मैम क्या बोल रहे थे, मैं तो भूल भी गई बोलते बोलते, क्या बोल रहे थे, याद आएगा ना तब बताऊंगी, नहीं याद आ रहा अभी। अभी चलो चैप्टर पे वापस आ जाते हैं। तो भाई अरज्जु की, अरज्जु की, ठीक है, और रज्जु की और अरज्जु की, ठीक, रज्जु की और अरज्जु की। चलो पहला पॉइंट देखते हैं यहाँ पर हम। तो पहले पॉइंट की अगर हम बात करते हैं तो जो पृष्ठ रज्जु जो होता है, ठीक है, पृष्ठ रज्जु उपस्थित होता है यहाँ पर। पृष्ठ रज्जु क्या है, उपस्थित है, ठीक है। यहाँ पर पृष्ठ रज्जु यानी कि नोटोकॉर्ड क्या है, प्रेजेंट है। लेकिन अरज्जुकी में क्या होता है भाई, यहाँ पर अनुपस्थित होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, अनुपस्थित है, ठीक है। फिर यहाँ पर हमने कुछ ऐसी चीजों के बारे में बात करी थी कि भाई जैसे कि क्या होता है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र हो गया, फिर पृष्ठीय एवं खोखला और एकल होता है, ठीक है। जो तंत्रिक, जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र होता है ये क्या होता है, पृष्ठीय है और खोखला है और एकल होता है, ठीक। अब अगर अरज्जु की मैं बात करते हैं तो यहाँ पर ये कैसा होता है भाई, यहाँ पर ये जो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र है यहाँ पृष्ठीय और खोखला है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ठोस है। अरे यार, यहाँ पर क्या है, ये ठोस है और दोहरा है, ठीक है। यहाँ पर क्या था, ये खोखला और एकल था, है ना, केंद्रीय तंत्रिका तंत्र, ठीक है, ये क्या था यहाँ पे, खोखला और एकल था, यहाँ पे क्या है, ठोस और दोहरा है, ठीक है। चलो दूसरा ये हो गया। तीसरा देखते हैं। तीसरा भाई यहाँ पे अगर हम ग्रसनी की बात करें, हमने ग्रसनी भी देखा था, तो ग्रसनी में क्या था, ग्रसनी में क्लोम छिद्र मौजूद थे, यही बात करी थी हमने कि ग्रसनी में क्या थे, क्लोम छिद्र, क्लोम छिद्र पाए जाते हैं, पाए जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अरज्जु की जो होता है, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर ये अनुपस्थित होता है, ठीक है, यहाँ पर क्या है, ये अनुपस्थित है। चलो जी ठीक है। अब अगला पॉइंट देख लेते हैं, चौथा। चौथा है कि भाई अगर हम हृदय की बात करते हैं, ठीक है, तो हृदय उदर भाग में होता है, ठीक है। हृदय कहाँ है, हृदय उदर भाग में है, भाग में, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम अरज्जुकी की बात करते हैं तो यहाँ पर कैसा होता है भाई, ये पृष्ठ भाग में होता है, ठीक है, पृष्ठ भाग में, ओके, अगर प्रेजेंट है तो, ठीक है ना, अगर प्रेजेंट है तो। अब चलो नेक्स्ट देख लेते हैं। हम्म, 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 कौन सा उठाएं कलर, चलो व्हाइट उठा लेते हैं, चलो ओके। अब चलो आखिरी पॉइंट देखते हैं कि यहाँ पर क्या होता है। एक हमने क्या बात करी थी, गुदा पश्च पुच्छ क्या होती है, उपस्थित होती है, ठीक है, एक गुदा पश्च पुच्छ उपस्थित होती है। कौन सी, यहाँ बात करी थी ना हमने ये कि गुदा के पश्चात पूंछ पाई जाती है, है ना, यही बात करी थी। तो क्या हो गई भाई, एक गुदा पश्च पुच्छ उपस्थित होती है। लेकिन अगर हम अरज्जुकी की बात करते हैं तो यहाँ पर क्या होती है, अनुपस्थित होती है, ठीक है। तो ये क्या थे हमारे, ये डिफरेंसेस थे। इन डिफरेंसेस में मुझे लगता नहीं है कि आपको कोई डाउट होना चाहिए, ठीक है ना, सब बहुत इजी और सिंपल सी लैंग्वेज में लिख दिए हैं, बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। ओके, अब हमारे पास आता है वर्गीकरण, ठीक है। अगर हम वर्गीकरण की बात करते हैं तो भाई वर्गीकरण की बात करें तो भाई ये क्या होते हैं, तीन उपसंघों में, उपसंघों में विभाजित होते हैं, ठीक है, तीन उपसंघों में विभाजित हो जाते हैं। अब कौन से तीन उपसंघ हैं भाई, ये तीन उपसंघ कौन से हैं, चलो देख लेते हैं। हम्म, अरे एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट, तीन उपसंघों में होते हैं ये, ठीक, क्या हो गया, तीन उपसंघ में विभाजित होते हैं, लेकिन किसके आधार पर, अगर हम आधार की बात करते हैं, अगर हम आधार की बात करते हैं तो दो चीजें इसमें आती हैं। हाँ, दो चीजों के आधार पर हमने इसको विभाजित किया। कौन सी भाई, एक तो आ, क्या बोलते हैं उसको, पृष्ठ रज्जु, हाँ पृष्ठ रज्जु, ठीक है, यानी कि नोटोकॉर्ड, ठीक है। और दूसरा क्या हो गया भाई, अपना स्पाइनल कॉर्ड होता है, ठीक है, यानी कि कॉर्डेट में क्या आते हैं, मेरु रज्जु, मेरु रज्जु, मेरु रज्जु, ठीक है, यानी कि क्या हो गया, स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है, जो क्या है अपने, कौन आते हैं, अरे फिर एच लिख दिया, कौन आते हैं इसमें, कॉर्डेट्स आते हैं, ठीक है, लो भाई कॉर्डेट्स आ गए इसमें, है ना, कॉर्डेट्स, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। तो ये जो है ना, ये आ, नंबर वन और ये नंबर टू, इसके बेसिस पे क्या होता है भाई, तीन उपसंघों में ही विभाजित होते हैं। चलो फटाफट से वो एक एक करके सारे देख लेते हैं कि कौन से तीन उपसंघ हैं। हम्म तो कौन से तीन है, तो सबसे पहले हमारे पास आता है उपसंघ यूरोकॉर्डेटा, ठीक है, कौन सा आया सबसे पहले हमारे पास उपसंघ क्या है, यूरो कॉर्डेटा, ठीक है। दूसरा हमारे पास क्या आया उपसंघ, हाँ सेफेलो कॉर्डेटा, ठीक है। तीसरा क्या आया हमारे पास, तीसरा आया भाई हमारे पास वर्टिब्रेटा, वर्टिब्रेटा, ठीक है, ये आया हमारे पास। तो चलो इन तीनों को ना क्या करते हैं, अब एक एक करके फटाफट से देख लेते हैं, जरा जरा सी झलकियां इनकी कि भाई ये एक्चुअली में है क्या, ठीक। अगर हम यूरोकॉर्डेटा की बात करते हैं तो भाई यूरोकॉर्डेटा में इसकी जो संरचना होती है, इसकी संरचना में क्या होता है भाई, पृष्ठ रज्जु पाया जाता है, पृष्ठ रज्जु ये क्या होता है, दिखाई देता है। ये सब क्या है, देखो पॉइंट्स में लिखवा रही हूँ, कॉपी पेन उठाओ और फटाफट से नोट करते जाया करो। मैं हर बार की क्लास में बताती हूँ क्योंकि ये क्या है, शॉर्ट में ऐसे लिखूंगी तो आपको याद रहेगा, ठीक है, वरना क्या होगा आपको फिर से NCERT की पूरी पूरी लाइंस याद करनी पड़ जाएंगी। आपकी जो बुक है, ठीक है, अपने आपकी हिंदी मीडियम की, उसकी क्या करनी पड़ेगी, पूरी पूरी लाइंस को क्या करोगे आप, ऐसे ही रटोगे, वरना देख लो फ्लो चार्ट के रूप में लिख रही हूँ, लिख लो, याद रहेगा लिखोगे तो। हम्म तो यहाँ पे क्या होता है, पृष्ठ रज्जु दिखाई देती है, ठीक है। अब यहाँ ये जो पृष्ठ रज्जु होती है सिर्फ, ठीक है, ओनली कब दिखती है, लार्वा, लार्वा में। कब दिखेगी, लार्वा स्टेज में दिखेगी। लेकिन यहाँ पर भी क्या आता है, एक ट्विस्ट आ जाता है भाई, लार्वा स्टेज में ये कब दिखाई देगी, पूंछ में दिखाई देगी, ठीक है, लार्वा स्टेज में भी ये पूंछ में दिखाई देती है। तो ये क्या है भाई, ये इसका मेन कैरेक्टर है, ठीक है। अब एक और चीज, आ, अब एक और चीज यहाँ पर देख लो कि ये जो यूरोकॉर्डेटा होता है, ये क्या होता है, ये है भाई आपका प्राचीन प्राचीनतम, प्राचीनतम कॉर्डेट कहते हैं इसको, ठीक है। ये क्या है आपका? प्राचीनतम कॉर्डेट कहलाता है, ठीक है, ओके। ये प्राचीनतम कॉर्डेट कहलाता है, ठीक है। इसीलिए इसको हम क्या बोलते हैं? प्रोटो कॉर्डेटा, कॉर्डेटा, ठीक है। ये क्या होता है? यूरोकॉर्डेटा प्राचीनतम कॉर्डेटा है, बहुत पुराना है, प्राचीन है, इसीलिए इसको प्रोटोकॉर्डेटा बोलते हैं। क्लियर? हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। आगे दूसरा उपसंघ कौन सा है भाई हमारे पास? दूसरा हमारे पास है कौन सा है ये? सिफेलोकॉर्डेटा। अब ये जो सिफेलोकॉर्डेटा है ये भी क्या है? प्राचीनतम कॉर्डेटा होता है ये, ठीक है। अब ये प्राचीनतम यानी कि प्राचीन है, इसीलिए इसको क्या बोला हमने? प्रोटोकॉर्डेटा बोला इसको हमने, प्रोटोकॉर्डेटा बोला इसको हमने, ठीक है। अब यहाँ पर इसकी जो संरचना होती है, अगर हम इसके स्ट्रक्चर की बात करते हैं, इसकी जो क्या है संरचना की बात कर रहे हैं हम, संरचना, तो यहाँ पे क्या मिलता है? पृष्ठ रज्जु मिलता है। यहाँ पर भी देखने को हमको क्या मिल रहा है? पृष्ठ रज्जु, ठीक है। चलो जी, पृष्ठ रज्जु देखने को मिल गया है। अब यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चीज क्या आती है भाई कि कौन सा कलर उठाया, कौन सा, चलो व्हाइट उठा लेते हैं, व्हाइट दिखेगा। कि यहाँ पर ये जो प्रोटोकॉर्डेटा है भाई, यहाँ पर ये सिर से लेकर, सिर से लेकर कहाँ तक? पूंछ तक, ठीक है, ठीक है, सिर से लेके पूंछ तक। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई जीवन के अंत तक, जीवन के अंत तक रहती है ये, ठीक है। कि ये जो प्रोटोकॉर्डेटा है यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, यहाँ पर ये स्टेज सिर से लेके पूंछ तक मिलती है और जीवन के अंत तक रहती है, ठीक है। तो इसको हम कैसे बता, देखो इस, इसको कैसे बता सकते हैं, अगर ये कोई क्या है, ये क्या है, तो इसके यहाँ जो पूंछ है ना, ये जो पूंछ है, इस पूंछ में मिलेगी यहाँ पर ये, ठीक है, पृष्ठ रज्जु जो है इसकी पूंछ में मिलेगी। लेकिन अगर हम यहाँ बात करते हैं तो यहाँ ये कोई जीव है तो ये क्या मिलेगी भाई, ये सिर से लेके इसके पूंछ तक मिलेगी, यानी कि इसके पूरे शरीर में होगी ये क्या बोलते हैं अपना पृष्ठ रज्जु, ठीक है, और पूरे जीवन भर रहेगी, ठीक। चलो ओके, अब क्या है, हम्म, पूरे जीवन भर मिलेगी, चलो जी ठीक है, हम मान लेते हैं। उफ, अब आगे इसमें इसका एग्जाम्पल देख लो। हाँ, एग्जाम्पल की अगर हम बात करते हैं इसकी तो क्या है, एम्फीऑक्सिस, ठीक है, इसका एग्जाम्पल क्या है, एम्फीऑक्सिस। और अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल क्या था भाई, सेल्पा, और क्या था, एसिडिया, ठीक है, क्लियर। हाँ चलो आगे बढ़ते हैं, तीसरा देखते हैं कशेरुकी, ठीक है, उपसंघ वर्टिब्रेटा, ठीक है, उपसंघ वर्टिब्रेटा यानी कि कशे, कशेरुकी, जिसको हम सबफाइलम वर्टिब्रेटा भी बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है भाई, यहाँ पर ये जो वर्टिब्रेटा होते हैं इसमें क्या मौजूद होता है, मेरु रज्जु। अरे मैं क्या पृष्ठ रज्जु लिखने जा रही हूँ बताओ। यहाँ पर मेरु रज्जु मौजूद होती है, ये देखने को मिलती है हमको, यानी कि ये क्या है, अपनी स्पाइनल कॉर्ड है। स्पाइनल कॉर्ड क्या है, ये रही हमारी स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। हम्म ओके जी, चलो अब आगे क्या बात करते हैं इसमें कि भाई इसको हम क्या बोलते हैं, ये क्या होते हैं, मॉडर्न कॉर्डेट्स होते हैं ये, ठीक है, मॉडर्न कॉर्डेट्स या कॉर्डेटा, या फिर क्या है, इसको हम you chordate, you Chordata भी बोलते हैं, ठीक है। अरे मॉडर्न एन मॉडर्न कॉर्डेटा या फिर you Chordata, क्योंकि वो प्राचीन थे तो उसको क्या बोला था हमने, प्रोटोकॉर्डेटा बोला था। ये मॉडर्न है तो इसको हमने मॉडर्न कॉर्डेट्स या you chordate बोला है। अब यहाँ पर क्या होता है, ये कैसे प्राणी होते हैं, ये कैसे प्राणी है भाई, ये कैसे प्राणी है, हाँ यहाँ क्या होता है, मेरु दंड या फिर क्या होता है, कशेरुक दंड, ठीक है, मे, मेरुदंड या फिर कशेरुक दंड, ठीक है, यानी कि इसको क्या बोलेंगे हम, वर्टिब्रल कॉलम यहाँ पर देखने को मिलता है इनमें, ठीक है। क्या देखने को मिल रहा है, वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम, ठीक है, वर्टिब्रल, वर्टिब्रल कॉलम देखने को मिल रहा है यहाँ पर। ये क्या है भाई, ये मॉडर्न कॉर्डेट्स हैं, या फिर उनको आप you chordates बोल दो, ठीक है। क्लियर सबको, है ना, कोई डाउट नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी यहाँ पर, ठीक है। बहुत ही आसान से शब्दों में समझाया है यहाँ पर बिल्कुल भी, अगर आप अब भी बोलोगे समझ में नहीं आया है तो सबकी पिटाई पड़ेगी। हम्म ठीक है, कैसी पिटाई, वर्चुअल पिटाई, ठीक है। बोलोगे क्योंकि मैम आप तो हो ही नहीं हमारे पास, कैसे मारोगी, तो वर्चुअल पिटाई पड़ेगी। चलो ओके, यहाँ तक क्लियर ना, आगे बढ़े, चलो आगे बढ़ते हैं। चलो ये जो अभी हमने पढ़ा है, ठीक है, एक बार उसको देख लेते हैं कि बुक के हिसाब से क्या चीजें हैं यहाँ पर।
तो यहाँ पर ये क्या बोल रहा है भाई, संघ कॉर्डेटा का वर्गीकरण, ठीक है, क्लासिफिकेशन ऑफ फाइलम कॉर्डेटा। तो संघ कॉर्डेटा को तीन उपसंघों में बांटा था, ये हमने देख लिया था दो बेसिस पे, ठीक है। तो यहाँ पर कौन से थे भाई, यूरोकॉर्डेटा, सिफेलोकॉर्डेटा और वर्टिब्रेटा, तीन थे ये, है ना। तीनों को हमने एक एक करके पढ़ लिया है। हम्म, अब अगर हम you Chordata की बात करते हैं तो you Chordata में क्या था भाई कि पृष्ठ रज्जु केवल लार्वा की पूंछ में पाई जाती है, ये हमने देख लिया था, डायग्राम के साथ मैंने आपको बताया है, है ना। एग्जाम्पल है एसिडिया, सेल्पा और डोलियोलम, ठीक, ओके। सेकंड है हमारे पास सिफेलोकॉर्डेटा। अब सिफेलोकॉर्डेटा में क्या है भाई, हमने बात करी थी कि पृष्ठ रज्जु क्या है, सिर से लेके पूंछ तक फैली हुई होती है और जिंदगी भर रहती है, जब तक वो जिंदा रहेंगे तब तक रहती है, ठीक है। तो देखो सिर से लेके पूंछ तक है, ठीक है, जीवन के अंत तक ये बनी रहती है। एग्जाम्पल क्या है, ब्रेकियोस्टोमा, जिसको हम एम्फिऑक्सस बोलते हैं, ठीक, ठीक है जी। आगे बढ़ते हैं। तीसरा हमारे पास आया था भाई वर्टिब्रेटा, यानी कशेरुकी, यानी कि सब फाइलम वर्टिब्रेटा जिसको हमने बोला, ठीक। अब यहाँ पर सवाल आता है कि भाई कशेरुकी क्या होता है, क्या होता है कशेरुकी, हम पढ़ रहे हैं कि कशेरुकी वर्टिब्रेटा क्या है ये, तो हम सिंपल से शब्दों में कहते हैं भाई कि वो प्राणी जिनमें मेरुदंड या कशेरुक दंड, जिनको हम वर्टिब्रल कॉलम बोलते हैं, या फिर आसान से शब्द में रीढ़ की हड्डी पाई जाती है, ठीक है, उन्हें हम कशेरुकी जंतु कहते हैं। क्लियर? ये डेफिनेशन इसीलिए लिखी है यहाँ पे कि आपको कंफ्यूजन ना हो बिल्कुल भी कि कशेरुकी क्या होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब थोड़ा सा जान लेते हैं भाई उपसंघ वर्टिब्रे, वर्टिब्रेटा के बारे में जो हम पढ़ने जा रहे हैं कि यहाँ पे कौन सी स्पेशल चीजें जो हम देखेंगे। तो यहाँ पर हम क्या बात करेंगे, सबसे पहले सबसे पहले बात करेंगे भाई ये इनमें क्या मौजूद होता है, मेरु रज्जु यहाँ पे देखने को मिलता है, ठीक है। मेरु रज्जु जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है। अगर मेरु रज्जु और पृष्ठ रज्जु अगर जहां भी लिखा हुआ आ रहा है तो समझ जाना कि भाई कॉर्डेटा की बात हो रही है, ठीक है। बाकी जो दस थे उनमें ये दोनों चीजें नहीं थी। हम्म, चलो पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये हुआ। दूसरी चीज क्या देखने को मिलेगी भाई यहाँ पर, परिसंचरण तंत्र। परिसंचरण तंत्र की बात होगी भाई, ठीक है। कैसा होता है, बंद होता है, ठीक है, यानी कि क्लोज्ड। अब तीसरा क्या बात करें भाई, उत्सर्जन तंत्र। उत्सर्जन तंत्र होता है, ठीक, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है इसमें, ठीक है। चलो ठीक है। अब अगर यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज की बात करें किसकी, कि भाई जो भ्रूणीय अवस्था होती है, भ्रूणीय अवस्था, इसमें क्या हो रहा है, भ्रूणीय अवस्था में पृष्ठ रज्जु होती है, ठीक है, पृष्ठ रज्जु, ठीक है, क्या होती है भाई, उपास्थि, उपास्थि उपस्थित होती है, ठीक है, पृष्ठ रज्जु उपस्थित होती है, किसमें, उपास्थि से बनी हुई होती है ये, ठीक है, अरे उपास्थि, ठीक, चलो ठीक है। अब क्या होता है कि भ्रूणीय अवस्था में तो पृष्ठरज्जु जो है बनी हुई होती मिलती है हमको, लेकिन जैसे ही ये जो भ्रूण होता है, ये भ्रूण किसमें बदल रहा है भाई, वयस्क में, ठीक है, ये वयस्क में बदला तो ये जो पृष्ठरज्जु थी किसमें चेंज हो जाएगी, ये अस्थि में चेंज हो जाएगी, ठीक है, अस्थि में चेंज हो जाती है। और जब ये अस्थि में चेंज हो जाती है तब इसको क्या बोलते हैं हम, जब ये अस्थि में बदल जाती है तो इसको बोलते हैं हम वर्टिब्रल कॉलम, यानी कि कशेरुक, ठीक है, यानी कि कशेरुक बोलते हैं इसको। कोई डाउट यहाँ तक नहीं ना? सब बहुत ही सिंपल से इजी से शब्दों में लिखा है, देखो समझाने की पूरी कोशिश करी है मैंने अच्छे तरीके से, अगर अभी भी नहीं समझोगे फिर मैं कुछ नहीं कह सकती, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं कि भाई इनमें ये मेन चीजें क्या है भाई, मेरुज्जु मिलेगी आपको, परिसंचरण तंत्र होगा यहाँ पे, उत्सर्जन तंत्र होगा, और इसके साथ साथ क्या लार्वा अवस्था में पृष्ठरज्जु मिलेगी जो उपास्थि से बनी हुई होती है, वयस्क जैसी ही बनता है ये, तो ये पृष्ठरज्जु अस्थि में बदल जाती है और इसी को क्या बोलते हैं, वर्टिब्रल कॉलम बोलते हैं, यानी कि कशेरुकी, ठीक है, कशेरुकी, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं कि भाई ये लाइन्स हमसे कुछ कहना चाह रही है, पुकार रही है हमको जोर जोर से कि प्लीज मेरे को भी देख लो, ठीक है, मैं इतनी कलरफुल यहाँ पे सजी धजी बैठी हूँ, है ना। तो चलो एक बार इनको भी देख लेते हैं। हाँ, तो ये कह रहे भाई कर-, अ, कशेरुकियों में पृष्ठ रज्जु भ्रूणीय अवस्था में पाई जाती है, बताया मैंने अभी, देखो ये बताया है ना। और यह पृष्ठरज्जु वयस्क अवस्था में मेरुदंड में परिवर्तित हो जाती है, ये बात कर ली है हमने। सभी कशेरुकी रज्जु रज्जु की है, लेकिन सभी रज्जु की कशेरुकी नहीं होते हैं, ये भी याद रखना आप, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर इनमें हृदय, इनमें पेशीय हृदय अदर भाग में पाया जाता है, ये भी मैंने बताया था, ठीक। दो, तीन और चार कोष्ठ किए होते हैं, यानी कि टू, थ्री और फोर चैम्बर्ड हार्ट इनका होता है। हम इंसानों में कैसा होता है, फोर चैम्बर्ड होता है, याद रखना, ठीक है। इनमें वृक्क यानी कि किडनी पाया जाता है जो उत्सर्जन में सहायता करता है, ये मेन पॉइंट है, ठीक है। ये देखो उत्सर्जन तंत्र क्या है भैया, किडनी, ठीक है, पंख यानी कि फिन्स या पाद यानी कि पैर के रूप में दो जोड़ी युग्मित उपांग पाए जाते हैं। ठीक है, पेयर्स में होंगे, अकेले नहीं होंगे। एक ही पंख है पता चला और एक ही पैर है, ऐसा नहीं है, दो पंख होंगे और दो पैर होंगे, याद रखना। ठीक, होफ, चलो यहाँ पे क्या है भाई, एक वर्टिब्रेटा का डिवीजन है, इसको डिवाइड करके दिखा रखा है। ये जो डिवीजन है ये किस बेसिस पे है, ये जो डिवीजन है ये किस बेसिस पे है भाई, कि या तो जॉ एब्सेंट है, ठीक है, या फिर जॉ प्रेजेंट है। जॉ क्या होता है, हमारा जो जबड़ा होता है, ठीक है, हमारा जो जबड़ा होता है ये उपस्थित है या अन-, अनुपस्थित है, मतलब प्रेजेंट है या एब्सेंट है। इस बेसिस पे यहाँ पर वर्टिब्रेटा का डिवीजन करा गया है। ठीक है, तो इसको दो भागों में बांटा गया है भाई। कौन से हैं दो भाग, एक तो एग्नेथा हो गया, दूसरा ग्नेथोस्टोमेटा। ठीक है, तो एग्नेथा को क्या बोलते हैं अपन, अनेथोस्टोमेटा। ठीक है, ये बोला इसको, क्लियर। और ग्नेथोस्टोमेटा को क्या बोला हमने, नैथोस्टोमेटा। ठीक है, क्या बोला इसको, नैथोस्टोमेटा बोला, करेक्ट। ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, वर्टिब्रेटा को इन दो में भागों, इन दो भागों में डिवाइड कर दिया कि भाई ग्नाथा, अ, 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 क्या है, अग्नेथा, ठीक है, और ग्नाथोस्टोमेटा। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ ये जो होते हैं अनेथोस्टोमेटा जो होते हैं, इनमें क्या होता है, जो होता है यानी कि जो जबड़ा होता है वो क्या है, जबड़ा इनमें नहीं होता है। ठीक है, ये जबड़ा इसमें एब्सेंट होता है। लेकिन अगर हम ग्नाथोस्टोमेटा यानी कि नैथोस्टोमेटा की बात करते हैं, नैथोस्टोमेटा की अगर यहाँ पे बात हो रही है, तो यहाँ पर ये जो जबड़ा है ये क्या है, प्रेजेंट है। ठीक है, यहाँ पर जो जबड़ा है वो एब्सेंट है, वहां पर प्रेजेंट है। ठीक है, अब चलो ठीक है, हम मान लेते हैं। अब यहाँ जो एग्नेथा है, ठीक है, यहाँ जो एग्नेथा है जो दिख रहा है आपको, ये साइक्लोस्टोमेटा क्लास में जाता है। ठीक है, डिवाइड हो जाता है साइक्लोस्टोमेटा में। ठीक, लेकिन ये जो गैनाथोस्टोमेटा है ये क्या है भाई, जॉ बियरिंग है, इनके पास जॉ मौजूद है, जबड़ा मौजूद है। ठीक है, दो सुपर क्लास में डिवाइड होता है, पाइसेस, ठीक, पाइसेस और दूसरा टेट्रापोडा। टेट्रा मतलब चार, ठीक है, पाइसेस और टेट्रापोडा। अब पाइसेस यानी कि किस पाइसेस में कौन आ रहा है भाई, हम पाइसेस किसको बोलते हैं, मछली को बोलते हैं। ठीक है, तो मछलियों के पास क्या होता है, फिन्स होते हैं यानी कि पंख।
इनके पास क्या है? पंख मौजूद है, है ना, इनके पास क्या है? पंख है। और जो टेट्रापोडा है इनके पास क्या है? लिम्ब है। लिम्ब यानी कि पैर, ठीक है, पैर, इनके पास पैर मौजूद हैं। ओके, ठीक है। अब ये जो ये जो पाइसिस है ये कौन सी क्लासेस में डिवाइड हो रही है? कॉन्ड्रिक्थाइसिस, ठीक है, पहला कॉन्ड्रिक्थाइसिस और दूसरा ऑस्ट्रिक्थाइसिस, ठीक है, ये दो क्लासेस में डिवाइड हो रही है। अब अगर टेट्रापोडा की बात करते हैं तो भाई बोला कि इनके पास तो पैर मौजूद हैं, इनके पास पंख थे, इनके पास पैर हैं, तो ये कौन से में डिवाइड हो रहे हैं भाई? इनकी कौन सा वर्ग है? क्लास क्या होता है? वर्ग होता है। हम्म, एम्फीबिया, रेप्टिलिया, एव्स और मैमल्स, ठीक। अब एम्फीबिया क्या होते हैं भाई? उभयचर होते हैं ये, ठीक है, ये क्या है? उभयचर, ठीक है। रेप्टिलिया क्या होते हैं? सरीसृप होते हैं ये, सरीसृप, ठीक है। रेप्टिलिया क्या हो गए? सरीसृप। एव्स क्या है? पक्षी होते हैं, ठीक है, ये क्या है? पक्षी हो गए आपके इनमें। और मैमल्स क्या होते हैं? जो स्तनधारी होते हैं, ठीक है, स्तनधारी, ठीक है, क्या हो गए ये? स्तनधारी हो गए हैं। तो ये क्या है? ये पूरे वर्टिब्रेटा का डिवीजन है, ठीक है, डिवाइड करके बताया गया है कि भैया इसमें ये ये कहानी चलती है। अब इस कहानी को कंटिन्यू कब करेंगे हम? अपने अगले लेक्चर में, ठीक है। यहां तक इसको आप क्या करें भाई, अच्छे से समझ लीजिए, ठीक, यहां तक इसको अच्छे से समझ लीजिए। और आज के लिए यहीं पे इसको समाप्त कर देते हैं, फुल स्टॉप कर देते हैं, लेकिन यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे अपने अगले लेक्चर में इसके आगे, ठीक है, क्योंकि ये सब अपने को पढ़ना है ना अभी, है, ये सब अपने को पढ़ना है ना, क्या अनैथोस्टोमेटा और नैथोस्टोमेटा पढ़ना है, फिर साइक्लोस्टोमेटा पढ़ना है, फिर क्या पढ़ना है अपने को, आ, ये जो पाइसिस है, टेट्रापोडा है, ठीक है, इन सबको कंटिन्यू करना है अपने को, किसमें, अगली क्लास में। हम्म, तो आज के लिए इतना ही। यहाँ तक क्या करना है आपको, रिवीजन करना है अच्छे तरीके से, नहीं करोगे तो डांट खाओगे, ठीक है। आ रहा है समझ में? हम्म, समझ में अच्छे से ना बैठा लो कि आप यहाँ पढ़ने के लिए आते हो, चैटिंग करने के लिए नहीं आते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि आप सभी को क्या है, फिर क्वेश्चन पूछते हो, मैम ये NEET में भी आएगा, मैम ये इसलिए भी है, मैम ये उसलिए भी है। अरे भाई हाँ भाई हाँ हाँ हाँ, ये तब समझोगे आप जब क्या करोगे भाई, पूरा कॉन्सेंट्रेट करोगे, ठीक है। कॉन्सेंट्रेट ही नहीं करोगे तो समझ में भी कुछ नहीं आएगा। तो बेसिकली चीज क्या है कि आपको कॉन्सेंट्रेशन बढ़ाना है अपना, ठीक है। कैसे बढ़ेगा? दिमाग लगाना है, किसमें, जो यहाँ पे चलता है उसमें, ठीक है। चलिए आज के लिए इतना ही। उम्मीद करती हूँ कि आप सभी ने एंजॉय किया होगा क्लास को, मजा आया होगा पढ़ने में। कोशिश करती हूँ कि हर बार नई क्लास में कुछ नया और कुछ अच्छे तरीके से सिखाया जाए। हम्म, तो इसीलिए कमेंट में बता दिया करो कि हाँ क्लास में मजा आया, ठीक है।
तो चलिए बच्चा लोग, चलती हूँ मैं और मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए खुश रहिए, अच्छे से रहिए, अपना ख्याल रखिए, लेकिन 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 खूब सारी पढ़ाई भी करनी है और मेरे आने का वेट करना है, कहीं नहीं जाना है। हम्म, चलो मिलते हैं अगली क्लास में, बाय बाय।